Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर कर रहे हैं DFCCIL exam के लिए जो मार्केटिंग मैनेजमेंट का सेक्शन है। और आज आपकी फिफ्टींथ क्लासेस से पहले अगर आपने वन टू फोर्टीन क्लासेस नहीं किए हैं, जाके करके आओ, बहुत सारी चीज़ें आपको उससे रिलेट हो पाएंगी, है ना। शुरू करते हैं आज का सेशन और आज आपकी क्लास नंबर फिफ्टीन है, तो बस देखते हैं। अच्छा देखो, मैंने आपको किस तरीके से कराया है, हमने मार्केटिंग को बहुत ही सीक्वेंस्ड वे में करके रखा है। मैं आपको एक बार बताता हूँ। मार्केटिंग जब भी आपके सामने आएगा ना, तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें यही निकल के आती हैं। पहले तो आपको मार्केट पता होना चाहिए, मार्केट में नीड वांट डिमांड क्या है, उनके टाइप्स क्या हैं, then market कितने टाइप का होता है, क्या-क्या मार्केट्स होते हैं, उसमें इकोनॉमी का फ्लो कैसे होता है। Then आपका ये आप खुद से सोचो कि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है ना। और यहाँ से क्वेश्चंस भी आए हुए हैं आपके अलग-अलग एग्जामिनेशन में, जो स्टेट एग्जाम है उसके एग्जाम्स में आए हैं, या फिर पी एस यूज़ ने अलग-अलग एग्जामिनेशन लिए हैं, तो उनमें भी आपका ये आया हुआ है। बीडी वाली जो पोस्ट होती है उसके लिए कई पी एस यूज़ में एग्जाम होते हैं या फिर इंटरव्यूज़ होते हैं, तो उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करने को देते हैं। तो इन सब चीज़ों में आपका ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब जैसे कि आप मार्केटिंग की बात करोगे तो मार्केटिंग में क्या मार्केटिंग होती है, उसके कोर कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, then आपका मार्केटिंग कितने कितने टाइप की होती है, अलग-अलग टाइप की आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि आप देखते जा रहे होगे धीमे धीमे करके अलग-अलग टाइप की मार्केटिंग आती जा रही है। कहीं ग्रास रूट मार्केटिंग हम कहीं देख रहे हैं, कहीं ना जो आपका नीश मार्केटिंग है वो हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये सब आपका एक एक करके आता जाएगा। सेगमेंटेशन कैसे किया जाता है मार्केटिंग में, ये हमने देख लिया। Then आपका कस्टमर का बिहेवियर कैसे अफेक्ट करता है मार्केटिंग को, किन किन फैक्टर्स पे कस्टमर का बिहेवियर डिपेंड होता है, ये सब हमने देख लिया। ये मैं आपको जो मेन मेन लाइंस हैं वो बता रहा हूँ। फिर इसके अंदर हमने काफ़ी कुछ देखा हुआ है। सेगमेंटेशन में जो इंपॉर्टेंट आपके फ्रेमवर्क हो गए, वॉल्स फ्रेमवर्क क्या है, अलग अलग सेगमेंटेशन के हिसाब से क्या कस्टमर्स की कैटेगरी बनती है, वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। Then आपका क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि आपका प्रोडक्ट किसी भी मार्केट में क्या होता है, प्रोडक्ट होता है, सर्विसेज होती हैं, तो प्रोडक्ट की क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या करैक्टरिस्टिक्स हैं, तो इसके अंदर हमने देखा। फिर जो प्रोडक्ट लाइन होती है, फिर अभी हम प्रोडक्ट साइकिल को देखेंगे, सर्विसेज क्या क्या होती हैं, सर्विसेज के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने पड़ेंगे। फिर यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है ब्रांड क्या है, ब्रांड क्या है, ब्रांड इक्विटी क्या है, ब्रांड इमेज क्या है, इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें रिलेटेड हैं और ये जो चीज़ें हैं ना, ये बहुत ही एक्सट्रैक्टेड वे में निकाली हुई हैं, जहाँ जहाँ से आपके क्वेश्चंस पूछे गए हैं या फिर जहाँ से एसोसिएट करके पढ़ाना है आपको चीज़ों को। तो बहुत सारी चीज़ें यार इसमें आपको क्या लग रहा है कि सीधा सीधा उठा के कुछ भी कराया जा रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आपको निकाल के करा रहा हूँ, तो इस चीज़ को आप समझिए, ठीक है। ब्रांड हो गया, then आपको यहाँ पे अलग दो एनालिसिस इंपॉर्टेंट होते हैं, एक शॉर्ट एनालिसिस होता है, एक आपका पेस्टल एनालिसिस होता है, वो हम अलग से देखेंगे अभी, है ना। तो ये सारी चीज़ें कवर करनी है। Then आपका कंसेप्ट्स ऑफ मार्केटिंग हो गया, हमने कल दो कॉन्सेप्ट देख लिए हैं, उसके अंदर अब प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट जैसे ही आया तो हमने प्रोडक्ट के बारे में यहाँ पे बात करनी शुरू कर दी। भाई प्रोडक्ट में क्या प्रोडक्ट आइटम होता है, क्या प्रोडक्ट लाइन होती है, क्या प्रोडक्ट मिक्स होता है। फिर जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे प्रोडक्ट के साथ ही हम यहाँ पे सर्विसेज को आज निपटा लेंगे, सर्विसेज में क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, क्या यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे। तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि अगर मेरा एक सब्जेक्ट है तो उससे क्या एसोसिएटेड चीज़ें, इससे क्वेश्चन बनते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं। ऐसे नहीं कि कुछ अता पता नहीं है कि सर ये ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, ऐसे नहीं होती चीज़ें, है ना। तो ये हमें कंप्लीट करना है ना। शुरू करते हैं आज का सेशन और ये सब हमने कर लिया है। अभी हम आएंगे यहाँ पे, जब हम ये सारे कंसेप्ट को क्लियर करेंगे ना, तब जाके आपको यहाँ पे बीसीजी मैट्रिक्स समझ में आएगी, क्योंकि बीसीजी मैट्रिक्स में भी ये जो आप देख रहे हो स्टार्स हैं, क्वेश्चन मार्क है, इन सभी में कहीं ना कहीं प्रोडक्ट मिक्स का यूज़ होगा। आपको प्रोडक्ट मिक्स हो गया, प्रोडक्ट लाइन हो गई, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए इसको बीसीजी मैट्रिक्स को समझने से पहले। इसलिए मैंने आपको ये सब कराया पहले कि भाई प्रोडक्ट मिक्स क्या होता है, क्या क्या चीज़ें हैं। खैर, अब यहाँ पे आपके लिए प्रोडक्ट मिक्स में ही आगे थोड़ा सा हम अगर चलेंगे, अगर आपको कल वाली टेबल याद हो, नोट्स आपने बनाए होंगे, कल वाली टेबल खोल के देखोगे तो उसमें मैंने आपसे क्या बोला कि उसमें प्रोडक्ट लाइन जो है आपकी, जो हमने एच यू एल की प्रोडक्ट लाइन देखी तो उन्होंने प्रोडक्ट लाइन वन यहाँ पे जो सोप वाली थी हमारी, उसमें कई सारे प्रोडक्ट डाल रखे थे, है ना। उसमें जो हमारे प्रोडक्ट आइटम्स थे काफ़ी एन नंबर के आइटम थे, उसमें नाइन टोटल थे। अच्छा एक चीज़ और, वहाँ पे मैंने आपको सोप में एक निरमा लिखा दिया था, निरमा एच यू एल प्रोड्यूस नहीं करता है, ये हटा देना। निरमा तो अलग ही अलग ही कंपनी है और ये इन दोनों की तो राइवलरी चलती है, दोनों की कॉम्पिटिटिवनेस चलती है निरमा और एच यू एल की, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा सा एक बार देख लेना, वहाँ से निरमा को हटा देना, ठीक है। सोप वाले में मैंने निरमा लिखाया होगा। अब देखो यहाँ पे मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ कि जैसे आपने देखा अलग अलग प्रोडक्ट लाइन होती हैं और धीमे धीमे क्या किया इन्होंने, प्रोडक्ट लाइन वन में सोप बनाना स्टार्ट किया, फिर इन्होंने साथ में ही जो लॉन्ड्री प्रोडक्ट थे वो भी बनाने स्टार्ट कर दिए, फिर इन्होंने कॉस्मेटिक आइटम बनाने, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाने स्टार्ट कर दिए। तो बेसिकली यहाँ पे अपनी प्रोडक्ट लाइन को क्या करते जा रहे थे, बढ़ाते जा रहे थे, ठीक है ना, इंक्रीज करते जा रहे थे। अब ये जो हम इंक्रीज करते हैं, ठीक है ना, इंक्रीजिंग प्रोडक्ट लाइन, इसको ही बोला जाता है लाइन स्ट्रेचिंग, ठीक है ना। इंक्रीजिंग प्रोडक्ट लाइन को हम क्या बोलते हैं, एक आपको टर्म दिया गया, क्या, लाइन स्ट्रेचिंग टर्म दिया गया। तो आपसे कभी भी पूछे कि लाइन स्ट्रेचिंग क्या होता है किसी भी मार्केटिंग की टर्म्स में, तो इसका मतलब होता है आपकी जितनी भी प्रोडक्ट लाइन है आप उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा उसको आप बढ़ा रहे होगे, ठीक है। इसकी अगर आपको डेफिनेशन लिखना हो तो ये भी लिखा देता हूँ, रुको। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, it means, it means इसका मतलब क्या होता है, lengthening the product line, lengthening the, lengthening the product line, product line किसका, आ, कैसे लेंथ करोगे भाई, बियॉन्ड द करंट रेंज, यानी कि आपकी जो भी करंट रेंज थी अभी के टाइम पे, बियॉन्ड द करंट रेंज. अब जैसे कि मैंने आपको कल बताया प्रोडक्ट लाइन जो एच यू एल की है, ये लेंथनिंग में देखो एक एन गायब है। देखो अब लेंथनिंग में मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे, एच यू एल की यहाँ पे चार प्रोडक्ट लाइन थी, हमने कल देखा फोर प्रोडक्ट लाइन थी, और भी हैं लेकिन मैं आपसे एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले रहा हूँ। तो चार प्रोडक्ट लाइन है। अब इसने क्या किया, इसने कहा अब एक काम करते हैं, फिफ्थ वाली एक प्रोडक्ट लाइन और लॉन्च कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, लाइन स्ट्रेचिंग करना हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, आपने जो करंट रेंज थी आपके प्रोडक्ट लाइन की, उसको आप धीमे धीमे क्या कर रहे हो, लेंथन कर रहे हो, बढ़ाते जा रहे हो। क्लियर हो गया लाइन, लाइन स्ट्रेचिंग का मतलब क्या होता है।
अब इस लाइन स्ट्रेचिंग में तीन आपके टाइप आते हैं। एक होता है डाउनवर्ड स्ट्रेच, पहला वाला टाइप, दूसरा होता है अपवर्ड स्ट्रेच और तीसरा होता है बोथ वे स्ट्रेच। बड़े ही ध्यान से समझना तीनों स्ट्रेच में क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। अच्छा, और एक चीज़ और, ये जो अभी आप देख रहे हो ना कि यहाँ जितनी भी ये, अ, अ, क्लासेस चल रही हैं, आप किसी भी कहीं भी देख लेना, पूरे यूट्यूब पे देख लेना, कहीं भी पेड कोर्सेज में कहीं भी, जितना कंटेंट मैं दे रहा हूँ आपको, जितना टू द पॉइंट दे रहा हूँ ना निकाल के, अ, बिल्कुल इतना मर्ज करके ना, तो ये आपको कहीं नहीं मिलेगा, बिकॉज अभी तो मैं करा ही रहा हूँ ना ये, जब ये हो जाएगा तब आपको और कहीं देखने को मिलेगा। सारी चीज़ें जा तो यहीं से रही हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब खैर यार छोड़ो, मतलब कभी-कभी ना एकदम माइंड में ऐसा इट फील्स वेरी ऑकवर्ड कि यार ये, अ, खैर छोड़ो यार, यहाँ पे फोकस करते हैं। डाउनवर्ड स्ट्रेच हो गया, अपवर्ड स्ट्रेच हो गया एंड बोथ वे स्ट्रेच हो गया। डाउनवर्ड स्ट्रेच में क्या होता है, मैंने बोला प्रोडक्ट लाइन बढ़ा रहे हो, जैसे कि आपका सपोज करो ये प्रेजेंट प्रोडक्ट है, ध्यान देना, बड़े ही ध्यान से आपको सुनना है। ये मेरा प्रेजेंट प्रोडक्ट है, इसकी प्राइसिंग यहाँ पे है, ठीक है। जैसे आप नीचे जाओगे आपकी प्राइसिंग लो हो रही है, ऊपर जाओगे प्राइसिंग हाई हो रही है, ठीक है, ये बात है। अब जो मैंने यहाँ पे प्रेजेंट प्रोडक्ट था, मैंने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया, यानी कि मेरी जो नई प्रोडक्ट लाइन मैंने लॉन्च करी है उसमें क्या होगा, अभी ध्यान देना, यहाँ पे हम प्रोडक्ट लाइन लॉन्च कर रहे हैं दूसरी, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैंने दूसरी प्रोडक्ट लाइन लॉन्च की, या फिर यहाँ पे एक चीज और लिख लो, lengthening the product line beyond the current range का मतलब ये है कि प्रोडक्ट लाइन में भी आप इंक्रीमेंट कर सकते हो। ये यार ऐसे समझना, जैसे प्रोडक्ट लाइन का यहाँ पे ये जो हम देख रहे थे, ये क्या थे, प्रोडक्ट आइटम्स थे ना, क्या थे ये आपके प्रोडक्ट आइटम्स थे। तो यहाँ पर भी आप इंक्रीमेंट कर सकते हो, नई वाली जो प्रोडक्ट लाइन है यहाँ भी इंक्रीमेंट कर सकते हो। ये तो आपको समझ में आ गया, one two three four product line थी, मैंने फिफ्थ वाली लाइन भी डाल दी, तो ये भी मेरा क्या हो गया, स्ट्रेच करना हो गया। लेकिन अगर मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, जैसे मेरे यहाँ पे टोटल कल नाइन प्रोडक्ट मैंने आपको दिखाए थे, अब निरमा वाला हटा दोगे तो एट हो जाएंगे, ठीक है। एट प्रोडक्ट मैंने जो आपको दिखाए थे उसमें आप अगर दो तीन प्रोडक्ट और डाल दोगे, ये भी तो उसको स्ट्रेच कर दिया हमने, तो ये भी क्या होता है, लाइन स्ट्रेचिंग होता है। दोनों ही चीज़ों में हम सेम वर्ड का यूज़ करते हैं, लाइन स्ट्रेचिंग, ठीक है। तो ये याद रखना। अब बेसिकली यहाँ पे हमने क्या किया, नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया। सपोज करो मेरी मोबाइल फ़ोन की यहाँ पे ब्रांच है, ठीक है, मोबाइल फ़ोन की मेरी प्रोडक्ट लाइन है और मेरी कंपनी का नाम है क्या, माई फ़ोन। और मेरी जो कंपनी है माई फ़ोन, उसका प्रोग्राम बिल्कुल आईफोन जैसा ही है कि मैं क्या करता हूँ कि आ, ये जो मेरे फ़ोन्स हैं वो काफ़ी हायर एंड के आते हैं और वो स्टेटस से रिलेटेड हैं बिल्कुल, ठीक है। हायर एंड के फ़ोन्स आते हैं, सारे के सारे फ़ोन्स की जो प्राइसिंग है वो एट्टी थाउजेंड के ऊपर है, चलो सेवेंटी थाउजेंड के ऊपर है, ठीक है, ऐसा मान लो। अब क्या किया कि मैंने यहाँ पे एक अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया जिसकी प्राइसिंग कितनी थी, ट्वेंटी टू थर्टी थाउजेंड का मैंने प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया और मेरी प्रोडक्ट लाइन को मैंने स्ट्रेच कर दिया। लेकिन जो नया प्रोडक्ट आया उसकी प्राइसिंग कैसी है, मेरे प्रेजेंट प्रोडक्ट से कम है। तो एक बात याद रखना, पॉइंट नंबर वन क्या लिखोगे, डाउनवर्ड स्ट्रेच में आपका हमेशा क्या होता है, जो नया प्रोडक्ट की प्राइसिंग होती है, प्राइस ऑफ न्यू प्रोडक्ट, Price of new product is less than the price of present product, ठीक है। यानी कि जो हमारा प्रेजेंट या फिर जो हमारा करंट प्रोडक्ट होता है उससे प्राइसिंग कैसी होती है, कम होती है डाउनवर्ड स्ट्रेच में, इसलिए इसको बोलते हैं डाउनवर्ड स्ट्रेच बिकॉज आप प्राइसिंग कम लेके जा रहे हो। अब इसका साइड इफेक्ट क्या होता है ना, कई बार तो ऐसा होता है कि जैसे सपोज करो यहाँ पे अब मैं कुछ कंपनी है जैसे रियलमी वगैरह है, अब इसकी बात करूँ तो ये अगर अपना आ, कम न्यू प्रोडक्ट निकालेगा कम प्राइसिंग में तो इसका बहुत ज़्यादा बिकेगा, ठीक है, तो इसको ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा बिकॉज हायर एंड के प्रोडक्ट इसके ज़्यादा है ही नहीं। लेकिन अगर मैं इस ऐसी कंपनी की बात करूं, आईफोन जैसी कंपनी हो गई, या फिर आपका एग्जाम्पल, लाइव एग्जाम्पल बताता हूं आपको, पार्कर पेन जो है ना, पार्कर पेन्स, पार्कर के जो पेन थे पहले बहुत महंगे आया करते थे, यानी कि इनके अंदर एक क्लास थी, पार्कर का पेन लेना it mean it meant a class. But धीमे धीमे क्या किया पार्कर पेन ने अपना एक बॉल पॉइंट, जो बॉल पॉइंट के पेन होते हैं वो लॉन्च कर दिया बहुत कम प्राइसिंग में। तो अब हुआ क्या, लोग पार्कर पेन वो कम प्राइसिंग वाला लेने लग गए और उसका जो ये हायर एंड वाला प्रोडक्ट हुआ करता था, यानी कि जो महंगा प्रोडक्ट हुआ करता था, उसकी सेल्स हो गई बहुत कम, और जो कम प्राइसिंग में पेन आने लगा, बिकॉज पेन का मोटो क्या होता है, लिखना है, और वो आपकी जो स्टेटस वाली बात है वो तो इस ब्रांड से जुड़ी है, पार्कर ब्रांड से। पार्कर ब्रांड आपको मिल ही रही है, ओरिजिनल ब्रांड है, और उसमें आपका पेन भी कम कीमत में मिल रहा है, तो लोगों ने उसको लेना प्रेफर कर दिया। तो सेल्स क्या होती है इसमें, जो आपके हायर एंड वाला प्रोडक्ट होता है या फिर जो प्रेजेंट प्रोडक्ट होता है, इसमें खतरा क्या है, थ्रेट लिख लो इसका डाउनवर्ड स्ट्रेच करने का। थ्रेट ये होती है कि कई बार आपकी जो आ, इस आ, जो आप लोअर एंड का प्रोडक्ट लाते हो तो उसमें आपका जो प्रेजेंट प्रोडक्ट है जिसकी प्राइसिंग ज़्यादा है, प्रीमियम प्रोडक्ट है जो आपका, उसकी बिक्री कम हो जाती है, उसकी सेल्स कम हो जाती है, ठीक है। तो ऐसा लिख लेना इसको। अब मैं ये भी अब लिख लो अपने वर्ड्स में, ठीक है, जो प्रेजेंट प्रोडक्ट या फिर प्रीमियम प्रोडक्ट होता है उसकी सेल्स कम हो जाती है, ठीक, बिकॉज वो पेन है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आपका आ, किसकी बात करेंगे, आप कार्स में मर्सिडीज की बात कर लो, ठीक है, जो मर्सिडीज कार आती है मर्सिडीज, ठीक है, मर्सिडीज ने क्या किया, आप जैसे मर्सिडीज का जो हायर एंड वेरिएंट आता है कार्स का वो एस मॉडल होता है, ठीक है, जो एस मॉडल होता है वो हायर एंड होता है, और सबसे लोएस्ट जो एंड था इसने ई लॉन्च किया था। तो जो ई सीरीज की कार है वो थोड़ी सस्ती है, एस सीरीज की थोड़ी महंगी है। बट यहाँ पे क्या हुआ ना, उसमें आपको जो एक्सपीरियंस मिल रहा है, अब कार में तो आपको पूरा का पूरा एक्सपीरियंस चाहिए होगा ना। तो अगर जो अब धीमे धीमे क्या हुआ, जैसे ई जो सीरीज की कार है ये तो जो थोड़े अपर मिडिल क्लास के लोग हैं या फिर थोड़े जस्ट अभी थोड़े थोड़े दिन पहले ही अपर क्लास में गए हैं, तो वो लोगों ने तो ए सीरीज ले ली, उनको तो बस थोड़ा नाम वगैरह दिखाना है, जो अपने अचीवर्स टाइप के लोग हैं, ठीक है, उनको सक्सेस अपनी आसपास दिखानी होती है। देखो मैंने क्या बोला, आप किसी भी ग्रुप से किसी भी ग्रुप में शिफ्ट हो सकते हो। सपोज करो यहाँ पे कोई जो नीचे वाले, जैसे अचीवर में दो कैटेगरी थी ना, ऊपर वाली नीचे वाली, जिनके पास ज़्यादा पैसा था कम पैसा था, क्या क्या नाम थे दोनों के, चलो बताओ। <clears throat> तो ऊपर वाले होते हैं अचीवर्स, नीचे वाले होते हैं स्ट्राइवर्स। तो कभी अगर स्ट्राइवर्स वाले अचीवर्स कैटेगरी में जाएंगे तो थोड़ा पैसा रहेगा उनके पास या फिर थोड़ा कम आ, हल्का सा पैसा ज़्यादा आएगा, तो वो लोग क्या करेंगे स्टेटस दिखाने के लिए ई वाली जो सीरीज़ की आपकी कार आएगी मर्सिडीज़ की वो ले लेंगे, बिकॉज उनका स्टेटस तो हो जाएगा बट उसके अंदर जो फैसिलिटीज़ होंगी या फिर उसका जो एक फील है वो इतना नहीं आ पाएगा ई सीरीज़ में, वो मिलेगा आपको एस सीरीज़ में। तो यहाँ पर जब मर्सिडीज़ जैसी कंपनी जहाँ पे प्रोडक्ट में अंतर होता है, है ना, उसका यूज़ में अंतर आ जाता है, तो वहाँ पे उस कंपनी को ज़्यादा लॉस नहीं होता। बट पार्कर के केस में क्या हो गया, यहाँ पे लॉस हो गया। तो ये सब देख के चलना पड़ता है। क्लियर है मेरी बात, समझ में आती है क्या आपको? देन ऐसे ही आपका एक एग्जांपल है P and G. P and G आपने ग्रुप सुना होगा। पी एंड जी का चलो फुल फॉर्म बताओ मुझे, आपको आता है क्या? पी एंड जी का प्रॉक्टर एंड गैम्बल है शायद, है ना। पी एंड जी ग्रुप का एक एरियल इन्होंने निकाला था। तो एरियल जब इन्होंने निकाला, ये एक वो था आपका लॉन्ड्री प्रोडक्ट, और जब इन्होंने स्टार्टिंग में एरियल निकाला तो ये काफ़ी महंगा था, ठीक है। Ariel micro system Ariel micro system detergent करके आता था, एरियल माइक्रो सिस्टम डिटर्जेंट। तो ये जो डिटर्जेंट था काफ़ी महंगा था, काफ़ी क्वालिटी थी इसमें, लेकिन महंगा बहुत था। अब डिटर्जेंट का काम क्या है, आपको कपड़े ही धोने हैं। फिर इसने क्या किया आगे चल के, जब इसने देखा कि इसकी ज़्यादा सेल्स नहीं हो रही है, जब आपके प्रीमियम प्रोडक्ट की सेल्स ही ज़्यादा नहीं हो रही हैं, बिकॉज कंपटीशन में काफ़ी इससे कम प्राइसिंग पे अच्छे प्रोडक्ट भी मिल रहे थे, सर्फ वगैरह भी मिल रहा था, तो इन्हों तो इसने क्या किया फिर आगे चल के एरियल का ही लोअर वर्जन निकाल दिया, एरियल सुपर सोकर, ठीक है ना, एरियल सुपर सोकर नाम से निकाला। फिर वो क्या हो गया, जो आपका नया प्रोडक्ट था प्राइसिंग कम थी, लेकिन अब सेल्स उसकी बहुत ज़्यादा होने लग गई, प्रीमियम प्रोडक्ट इनका जो है ज़्यादा नहीं बिक रहा था, तो उससे अब इनको फ़ायदा हो गया कि प्रेजेंट प्रोडक्ट से जब न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया तो इस तरीके से भी फ़ायदा होता है। तीनों केस स्टडीज़ बताई हैं, मतलब समझना क्या हुआ, एक केस में आपको लॉस हो सकता है, एक केस में आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक केस में आपको फ़ायदा भी हो सकता है लॉन्च करने से, ठीक है। चलो अब बात करते हैं यहाँ पर अपवर्ड स्ट्रेच की। अपवर्ड स्ट्रेच में क्या होगा, आपका जो प्रेजेंट प्रोडक्ट है उसकी प्राइसिंग कम है, बट आप जब जैसे ही अपना न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करोगे उसकी प्राइसिंग आपकी क्या होगी, ज़्यादा प्राइसिंग में आप लॉन्च करोगे, यानी कि आपका पहले प्रेजेंट प्रोडक्ट क्या था, जैसे कि इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल देता हूं मैं आपको, एम एक्स प्लेयर आपने आजकल नाम सुना होगा, ठीक है। एम एक्स प्लेयर जो है पहले एक फ्री वीडियो आप उसमें अपनी चला सकते थे, वीडियो प्लेयर था ये, ठीक है। बट इसने क्या किया, धीमे धीमे यहाँ पे कुछ इसने फ्री में अपनी आ, कुछ मूवीज़ वगैरह डालनी स्टार्ट कर दी, सॉन्ग्स वगैरह डालने स्टार्ट कर दिए, और आज के टाइम पे इसने जो प्रेजेंट प्रोडक्ट था इसका धीमे धीमे अब क्या कर दिया है, उन प्रोडक्ट में एक तो इसने ऐड वगैरह से कमाई की, फिर उसने क्या किया कि अब कर दिया है अगर आपको उसमें ऐड नहीं चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, वन रुपी दे के देख सकते हो, समथिंग लाइक दैट. कोई इनका प्लान आया है कि थर्टी रुपीज़ वन मंथ का दोगे तो आप फ्री में पूरा विदाउट ऐड पूरे सारी की सारी चीज़ें इनकी स्ट्रीम कर पाओगे। तो अब इन्होंने जो नया प्रोडक्ट ये लेके आए हैं उसमें प्राइसिंग रख दिया, पहले से ज़्यादा ही होगी ना प्राइसिंग, ठीक है। तो इस तरीके से अब इसे क्या होगा, इस वाले केस में फ़ायदा होगा कि नहीं होगा, अरे बोलो हाँ फटाफट से, फ़ायदा होगा ना, पूरा अच्छे से माइंड में बैठता जा रहा है आपको। देखो पूरी जो अंडरस्टैंडिंग मिलेगी ना वो आपके पेपर में काम आएगी। ये रट्टू तोता वाली चीज़ें मैं कुछ भी लिखा दूंगा वो काम नहीं आने वाली। चलो तोते का यहाँ पे साइंटिफिक नेम बताओ जो मैंने याद कराया था।
पटपट करके याद कराया था ना, तो बताओ भाई उसका फिलहाल देखो यहाँ पे आपका इसका आप अगर एग्जांपल देखना चाहो इस केस में मोस्टली जो है इस केस में फ़ायदा हो रहा होता है, लेकिन अब जैसे कुछ कंपनीज हैं, मोबाइल कंपनीज हैं, तो उनको यहाँ पे लॉस हो जाता है। अगर आपका बात करोगे आप माइक्रोमैक्स की, तो माइक्रोमैक्स कंपनी जो है वो जानी ही इसलिए जाती है बिकॉज वो प्रोडक्ट जो है आपका कम प्राइसिंग में लाके देगी। अगर माइक्रोमैक्स यहाँ पे कोई फ़ोन लॉन्च कर दे थर्टी थाउजेंड की कैटेगरी में तो वो फाइट ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। अगर वो प्राइसिंग ज़्यादा करके अपना प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे तो वो फाइट करना उनके लिए बहुत मुश्किल है। ये एक केस हो गया। दूसरा केस आप मारुति सुजुकी का देख सकते हो, ठीक है। मारुति जो है इसने स्टार्टिंग में जो सबसे पहले लॉन्च की थी ना वो 800 की थी, ठीक है। मारुति 800 पता होगा सभी को। एंड इसने ओमनी, ठीक है, 800 एंड ओमनी ये दो प्रोडक्ट लॉन्च किए। ये कैसे थे, जो उसके प्रेजेंट प्रोडक्ट थे इनकी प्राइसिंग कम थी। फिर इसने धीमे धीमे क्या किया ना कि इसने मारुति जैन लॉन्च कर दी, मारुति स्टीम लॉन्च कर दी, फिर आपका स्विफ्ट लॉन्च कर दी, तो इनकी प्राइसिंग धीमे धीमे क्या हुई, बढ़ गई। लेकिन वो जो जब इनकी प्राइसिंग हाई हुई तो उन्होंने इस तरीके की उसमें फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करी और अच्छा मॉडल प्रोवाइड किया इन्होंने, ठीक है। और इस इससे क्या हुआ, इनका प्रोडक्ट भी बिकना स्टार्ट हो गया धीमे धीमे, और प्राइसिंग इतनी ज़्यादा भी ज़्यादा नहीं की कि खरीदने में कि कॉम्पिटिटिवनेस ही खत्म हो जाए मार्केट में, कॉम्पिटिटिवनेस भी मेंटेन करके इन्होंने नया प्रोडक्ट अच्छी प्राइसिंग में लॉन्च किया, इससे इनको फायदा हुआ। ये होता है आपका अपवर्ड स्ट्रेच। समझ पा रहे हो क्या? प्रोडक्ट लाइन में इन्होंने इंक्रीमेंट करा कि नहीं करा? पहले मारुति सुजुकी पहले 800 आती थी, ठीक है, क्या बोलते थे इसको, मारुति 800 है ना। फिर 800 और ओमनी दो प्रोडक्ट दो प्रोडक्ट आइटम थे, फिर उन्होंने उसमें जैन, स्टीम, स्विफ्ट तीनों कर दिए, तो आपका ये क्या हुआ, प्रोडक्ट लाइन में इंक्रीमेंट हुआ कि नहीं हुआ, तो स्ट्रेच हुआ है, तो अपवर्ड स्ट्रेच इसको बोला जाता है। नाउ फिर एक केस आता है कि कंपनी क्या करती है ना, जैसे कि मेरा प्रेजेंट प्रोडक्ट आपका यहाँ पे है, तो उन्होंने कुछ प्रोडक्ट तो लॉन्च कर दिए, या फिर उन्होंने सपोज करो दो प्रोडक्ट लॉन्च किए मिनिमम, इसमें से एक प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है वो प्रेजेंट प्रोडक्ट से कम है, एक प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है वो नए जो अपना प्रेजेंट प्रोडक्ट है उससे ज़्यादा है। क्लियर है? तो इस केस में क्या होता है, इसको बोला जाता है बोथ वे स्ट्रेच। याद रखना इस केस में क्या होता है, आपका जो प्राइसिंग ऑफ प्रेजेंट प्रोडक्ट है वो बीच में रहती है, यानी कि हमने जो नए प्रोडक्ट आइटम लॉन्च किए हुए हैं उसमें से कुछ की प्राइसिंग उससे कम होगी प्रेजेंट प्रोडक्ट से, अपने शब्दों में लिख लेना, ठीक है। एक की मैं लाइनिंग लिखा चुका हूं इस तरीके से, तो यहां पर आप इस तरीके से लिखो, बोथ वे वाले में देखो कैसे लिखोगे, यहाँ पे आप लिखोगे प्रेजेंट प्रोडक्ट, प्रेजेंट प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है ये आपकी ऐसे होगी, देन यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट वन की प्राइसिंग, और फिर आपका ये P2 लिख लो, new product P, new product two की प्राइसिंग, ठीक है। तो जो आपका प्रेजेंट प्रोडक्ट रहेगा वो बीच में रहेगा। क्लियर है क्या मेरी बात? तो इस केस में क्या होता है ना, आपका जो प्रोडक्ट है वो कहीं ना कहीं बहुत बड़े मार्केट सेगमेंट को कवर कर रहा होता है। वो आपका जो नीचे वाला लोअर एंड है कस्टमर्स का आपका, उसको भी कवर करेगा, कस्टमर्स का जो हायर एंड है उसको भी कवर करेगा, और जो कस्टमर्स का मीडियम सेगमेंट है उसको भी कवर करेगा। तो जब आप तीनों अपनी प्रोडक्ट, जब प्रोडक्ट लाइन में आपके तीनों टाइप के प्रोडक्ट होते हैं ना, तो वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। जैसे कि आप अगर आ, अपना ये क्या बोलते हैं एच यू एल को ही उठा लो, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को, तो ये जो अपने लॉन्ड्री प्रोडक्ट लेके आता है वो सर्फ भी लेके आता है, ठीक है। जो सर्फ आता है वो सबसे महंगा है, ठीक है, एच यू एल का। फिर यही आप अगर व्हील को देखोगे तो व्हील काफ़ी सस्ता आता है, तो वो अपना जो है मीडियम या फिर आपका जो कम जो लो एंड के कस्टमर्स होते हैं उनके लिए हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो है प्रोडक्ट का हम स्ट्रेचिंग करते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट लाइन का स्ट्रेचिंग इसको बोला जाता है। समझ में आ गया होगा तीनों टाइप की स्ट्रेचिंग्स। आई होप इससे ज़्यादा क्लैरिफाइड आपको, इससे ज़्यादा तो आप क्या ही क्लैरिफाई करोगे, सब तो हो गया, ठीक है ना। चलो ये हो गया, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब आगे चल के हमारे पास बात आती है लाइन फिलिंग की, ठीक है ना। देखो जैसे कि हमने देखा प्रोडक्ट लाइन स्ट्रेचिंग, उसी से थोड़ा सा सिमिलर आपका वर्ड आता है प्रोडक्ट लाइन फिलिंग, ठीक है। अब देखो फिलिंग में क्या होता है, फिलिंग में भी आपका हम प्रोडक्ट लाइन है हमारी जो, उसको स्ट्रेच करेंगे, स्ट्रेच करेंगे यानी कि हम एक प्रोडक्ट लाइन की जो लेंथ है उसको बढ़ाएंगे, उसमें और भी नए प्रोडक्ट आइटम्स डाले, डाल देंगे, ठीक है। लेकिन इसका डेफिनेशन आप एक बार लिखो, क्या होती है, adding, adding more products, adding more products, यानी कि आप क्या कर रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट को ऐड करना to an existing, to an existing market, to an existing product line, ठीक है ना। कोई एक एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लाइन में और भी प्रोडक्ट्स को ऐड कर देना, in order to leave, in order to leave no gaps, ठीक है ना। यानी कि आप उस प्रोडक्ट लाइन में कोई गैप ही ना छोड़ो जहां पे कोई into which competitors might move, ठीक है ना, into which competitors, competitors might move. अब देखो ये आपको अब समझ में आएगा थोड़ा सा अच्छे से कैसे, जब मैंने आपको यहाँ पे बताया ऊपर कि ये जो हमारा थर्ड टाइप की हम स्ट्रेचिंग कराते हैं जिसे बोथ वे स्ट्रेचिंग बोला जाता है, इसमें हमने प्रेजेंट प्रोडक्ट से थोड़ा कम प्राइसिंग वाला न्यू प्रोडक्ट भी लॉन्च कर दिया, प्रेजेंट प्रोडक्ट से हाई थोड़ी जिसकी प्राइसिंग है वो वाला प्रोडक्ट भी हमने लॉन्च कर दिया, ठीक है। तो अब बेसिकली हुआ क्या, यहाँ पे हमारे सारे टाइप के जो कस्टमर है, सारे सेगमेंट के कस्टमर हमारे यहाँ पे कवर हो गए, लो हाई जो मीडियम थे। यानी कि हमने जब इतने सारे प्रोडक्ट लाइन में अपने प्रोडक्ट आइटम लॉन्च कर दिए हैं जहाँ पे कोई गैप ही नहीं बच रहा, अब कोई कॉम्पिटिटर यहाँ पे मूव कर पाए, तो उसको बोला जाता है प्रोडक्ट लाइन फिलिंग, ठीक है ना। ऐसे स्ट्रेच करना कि आप हर सेगमेंट के कस्टमर से डील कर पा रहे हो, आपका प्रोडक्ट जो है, और वहाँ पे किसी कॉम्पिटिटर के लिए जगह ही नहीं बची हुई है अब, उसको बोला जाता है क्या, प्रोडक्ट लाइन फिलिंग। फिर आता है आपका प्रोडक्ट लाइन प्रूनिंग। क्या आता है अब आपका प्रोडक्ट लाइन प्रूनिंग। अब ये प्रोडक्ट लाइन प्रूनिंग क्या होता है, इसको ध्यान से समझना। क्या हुआ, मैंने यहाँ पे तो जब हम प्रोडक्ट लाइन फिलिंग कर रहे हैं, स्ट्रेचिंग करा रहे हैं, तो इसमें हम नए नए प्रोडक्ट, जैसे कि ये प्रोडक्ट लाइन है, ठीक है, प्रोडक्ट लाइन वन है ये, इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, प्रोडक्ट्स को ऐड करता जा रहा हूँ। लेकिन जब हम क्या करते हैं ना, प्रोडक्ट को यहाँ से हटाते हैं, यानी कि कोई प्रोडक्ट हमारा है उसको हम रिमूव कर दिया प्रोडक्ट लाइन में से। सपोज करो यहाँ पे मेरे एक प्रोडक्ट लाइन में टोटल आठ आइटम थे, मैंने इन एट आइटम से दो आइटम को रिमूव कर दिया क्योंकि वो मुझे फ़ायदा ही नहीं दे रहे थे। या फिर जैसे कि अगर मैं आपका पार्कर पेन की बात करूँ, ठीक है, पार्कर पेन का सपोज करो ऐसा हो, हाइपोथेटिकल कंडीशन है अगेन, तो क्या हो कि उसका जो हायर सेगमेंट के पेन है वो बिकने ही बंद हो जाए, बिल्कुल बिक ही नहीं रहे हैं, तो फिर वो क्या करेगा, इसको बंद कर देगा। ये प्रोडक्ट लाइन प्रूनिंग करना अपनी शुरू करेगा, यानी कि आपके बहुत सारी जो प्रोडक्ट बिक रहे थे, आइटम्स बिक रहे थे, आप उसमें क्या करो, धीमे धीमे कटौती करनी बंद, कटौती कर दो, क्योंकि आपको वहाँ से ज़्यादा फायदा वगैरह मिल नहीं रहा है, ठीक है। तो अगर आपसे पहली बात तो कभी पूछा जाए कि अपोजिट ऑफ स्ट्रेचिंग क्या होता है, अपोजिट ऑफ प्रोडक्ट स्ट्रेचिंग क्या होता है, प्रोडक्ट स्ट्रेचिंग, तो क्या बोलोगे भाई, अपोजिट होता है इसका लाइन प्रूनिंग। ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है, product line pruning is the opposite of product line stretching, ठीक। देन आपका इसमें आप अगर डेफिनेशन लिखना चाहो तो लिख लो, it involves a it involves it involves a deliberate deliberate decision deliberate decision, अच्छा कट कर रहे हैं इसलिए हमने डेलिबरेट वर्ड का यूज किया हुआ है, डेलिबरेट डिसीजन टू टू, ये पेन को क्या हो गया बेटा, सेकंड कलर चेंज कर लेंगे। देखो डिसीजन टू, क्या डिसीजन लिया है भाई कि हम क्या करें भाई, कट डाउन कर दें, है ना, to cut down the number of items, to cut down the number of items, number of items in product line, यानी कि प्रोडक्ट लाइन में से हम जो भी हमारे आइटम्स हैं उनको थोड़ा सा कट डाउन करना स्टार्ट कर दें। हो सकता है कि हमें बहुत ज़्यादा लॉस हो गया हो किसी प्रोडक्ट की वजह से, तो उसको हम वहाँ से क्या करेंगे, हटा देंगे। और एक बात आप समझना, जैसे कि सपोज करो किसी ने क्या किया है, कोई कंपनी है, धीमे धीमे उसको अगर फ़ायदा होता जा रहा था तो वो वो क्या करेगी, काफ़ी सारी अपनी प्रोडक्ट लाइन में एडिशन करती जाएगी, उसको स्ट्रेच करती जाएगी। लेकिन एक टाइम ऐसा आता ही है कि सारे प्रोडक्ट में से कुछ प्रोडक्ट जो है बिकना ही बंद कर देंगे, तो उनका हमें क्या करना पड़े, क्या करना पड़ेगा भाई, प्रोडक्ट लाइन प्रूनिंग करनी पड़ेगी हमें उसकी, ठीक है। समझ में आती है क्या इतनी सी बात? फटाफट से हाँ बोलो, क्लियर है? चलो अब इसका एग्जाम्पल देता हूँ आपको। जो आपका हेड एंड शोल्डर्स शैम्पू आता था पहले, अगर मैं आपसे अभी भी आता है, खैर पहले तो क्या ही आता था, जो हेड एंड शोल्डर्स है, ठीक है, हेड एंड शोल्डर शैम्पू के ना एक टाइम पे जो आईटीसी इसको बना रही थी तो इसके टोटल अराउंड थर्टी या थर्टी वन वेरिएंट थे, ठीक है, कितने थे, थर्टी वन वेरिएंट थे, वेरिएंट या फिर हम इसको क्या बोलते हैं, आइटम। तो इन थर्टी वन वेरिएंट या आइटम में से कोई ऐसा था, किसी कोई है सिल्की हेयर के लिए, कोई है आपका शाइनी हेयर के लिए, कोई वेरिएंट था आपका थिक हेयर के लिए, कोई था लॉन्ग हेयर के लिए, कोई, आ, कोई था आपका डंड्रफ फ्री हेयर के लिए। तो बहुत सारे वेरिएंट थे, आइटम थे। लेकिन एक टाइम पे इन्होंने ऑब्जर्व किया कि ऐसे इतने सारे वेरिएंट या आइटम बनाने का कोई फ़ायदा ही नहीं है हो, तो इन्होंने इसको ना कट डाउन कर दिया थर्टी वन वेरिएंट्स में से जो बिना मतलब के थे, जिनके ज़्यादा सेल्स भी नहीं हो रही थी, और उनका अब ये अलग अलग वेरिएंट वैरायटी बनाने से कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग पे भी थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेस आ रहा था। तो इन्होंने क्या किया, ये थर्टी वन आइटम से कैंसिल करके इसकी प्रूनिंग करके इनको कितना कर दिया, फिफ्टीन कर दिया। तो आज के टाइम पे हेड एंड शोल्डर्स के टोटल फिफ्टीन वेरिएंट्स आते हैं।
तो ये चीज़ होता है इस तरीके, इसलिए कई सारे रीजंस होते हैं। आपकी मैन्युफैक्चरिंग जो क्षमता है उस पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है, इतनी ज़्यादा बिक्री हो नहीं रही है कि आपका हर आइटम अब है तो सारे के सारे हेड एंड शोल्डर्स ही, अब कोई सिल्की है, कोई शाइनी है, कोई आपका थिक हेयर है, कोई लॉन्ग हेयर है, कोई ऐसा है, कोई वैसा है, है ना। तो ये सब चीज़ें होती हैं। समझ में आया क्या? पहले तो इन्होंने जो है एकदम बिक रहा था शैम्पू तो बहुत सारे वेरिएंट निकाल दिए, बट एट अ टाइम इन्होंने देखा कि अब इससे ज़्यादा हमें फ़ायदा इतना हो नहीं रहा है ओवरऑल, ठीक है, तो इसको बंद कर दिया गया। ये सब होता है आपका किसी भी प्रोडक्ट में। बात समझ में आती है। अब हम बात करेंगे आपका लास्ट में प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की, कि कोई भी जो प्रोडक्ट होता है उसकी लाइफ साइकिल कितनी स्टेजेस में होती है और यहाँ से क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं। अरे बोलो हाँ, बात समझ में आती है क्या? देखो तो ये जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट दिया यहाँ पे प्रोडक्ट लाइफ साइकिल का, ये किसने दिया? ये दिया थियोडोर लेविट ने, ठीक है ना। किसने दिया था? थियोडोर लेविट ने दिया था, जिन्होंने यहाँ पे आपका मार्केटिंग मायोपिया का कॉन्सेप्ट दिया था। किसका कॉन्सेप्ट दिया था? मार्केटिंग मायोपिया का। अच्छा, मैं आपको मार्केटिंग मायोपिया तो करा चुका हूँ ना, शायद मैंने आपको ये मायोपिया के बारे में आ, हाँ मार्केटिंग में ही कराया था, है ना। एक बार मुझे बताना कमेंट करके, मैंने करा दिया आपको, या, या तो मैंने ये सीआरएम में कराया हुआ है या फिर ये मार्केटिंग में, आपका जो मार्केटिंग मायोपिया है। फिलहाल प्रोडक्ट लाइफ साइकिल का कॉन्सेप्ट भी किसने दिया? थियोडोर लेविट ने। अब ये जो थियोडोर लेविट थे, इन्होंने बेसिकली अगर इनकी सारे के सारे आर्टिकल्स को देखा गया तो एक बेसिक हमारे पास डेफिनेशन निकल के आती है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की, कि इट इज़ अ, जो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल है वो लिख लेना, मैं इसको इट से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। It is a period of time, it is the बोलोगे ठीक है, क्योंकि पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम है। It is the period of time, ये एक पीरियड ऑफ टाइम होता है जिसमें कि आप product, a product goes from being introduced, goes from being introduced, being introduced, यानी कि आपका ये वो पीरियड ऑफ टाइम होता है जिसमें कि आपका प्रोडक्ट एक बार इंट्रोड्यूस किया गया into the market, being introduced into the market, यानी कि मार्केट यहाँ पे जो आपका ग्रुप ऑफ कस्टमर्स है, ग्रुप ऑफ कंज्यूमर है, बायर है, उनके मार्केट में गया, ठीक है, इंट्रोड्यूस करवा दिया गया, until it is, until it is, until it is taken off the shelves, ठीक है ना। टेकन ऑफ द शेल्व्स का मतलब होता है, ये एक ईडियम है आपका, इसका मतलब होता है कि आपका उस प्रोडक्ट को अब उसकी बिक्री इतनी नहीं होती है, उसको हटा दिया गया है वहाँ से, या फिर वो उसका जो मार्केट था वो खत्म हो गया, ठीक है, ये चीज़ है। तो बेसिकली आपका जी ये जो लाइफ साइकिल है प्रोडक्ट की, वो क्या होती है कि आपका एक बार प्रोडक्ट यहाँ पे इंट्रोडक्शन करा दिया गया और उसका जो डिक्लाइन हो गया। तो यहाँ पे थियोडोर लेविट ने बोला कि टोटल जो है अगर मैं क्लासीफाई करूँ तो चार इसको हम आ, इसको बेसिकली चार पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है, या फिर चार स्टेजेस में बेसिकली। देखो इसको मैं आपको ऐसे बताता हूँ, ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। देखो अगर इन्होंने कहा कि आपको किसी भी प्रोडक्ट को क्लासीफाई करना है तो चार आप क्या करो भाई, इस तरीके से करो, चार साइकिल में आ, ऐसा चार्ट बनेगा इसका, देखो क्या हुआ, ये पहली वाली स्टेज हो गई एंड uh, अब इसके आगे जब हम बढ़ेंगे तो ये हो गई आपकी इंट्रोडक्शन वाली स्टेज, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, पहली स्टेज क्या होती है, आपका जो भी प्रोडक्ट है उसका आप इंट्रोडक्शन कराओगे ना सबसे पहले, तो इसके बाद में आप क्या कराओगे, उसका ग्रोथ होगी, ठीक है ना। क्या होगा, ये ग्रोथ वाला पीरियड, ये जो आपका दिख रहा है ये क्या है, ग्रोथ हो रही है ना। देखो यहाँ से यहाँ तक क्या हो रही है, ग्रोथ चलती जा रही है। तो जो सेकंड स्टेज आती है वो होती है ग्रोथ वाली किसी भी प्रोडक्ट की, क्लियर है। और ये बेसिकली ये यहाँ पर ये वाला जो कंपोनेंट है आपका वाई एक्सेस का, इसे हम बोलते हैं सेल्स। ये जो बढ़ रही है ना ऊपर, ये सेल्स बढ़ रही हैं, और जो यहाँ पर ये बढ़ रहा है ये टाइम बढ़ रहा है। ये सेल्स और टाइम के रिस्पेक्ट में मैंने आपका एक ग्राफ बनाया हुआ है। टाइम यहाँ पे बढ़ता जा रहा है, टाइम के साथ आपकी देखो इंट्रोडक्शन के साथ आपका अब ये क्या हो रहा है, यहाँ पे ग्रोथ बढ़ती जा रही है, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है। तो ये ग्रोथ का हो गया। फिर क्या होता है यहाँ पे जब प्रोडक्ट इस तरीके से जब आपका ये चार्ट जा रहा है, ठीक है, ये जो मैं आपको ग्राफ दिखा रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये ग्राफ समझ लो ध्यान से कि कहाँ किस तरीके का आपका कर्व बन रहा है, क्लियर है। यहाँ पे अब आपका ये क्या हो गया, ये ये जो इतना सा आपका ये जो इतना स्टेज है ये होती है आपकी मैच्योरिटी, यानी कि वो प्रोडक्ट की अब क्या हो गई है, मैच्योरिटी हो गई है। फिर ये जो आप लास्ट वाला स्टेज देख रहे हो ये, ठीक है, इस तरीके से ये हो गया आपका डिक्लाइन वाला स्टेज, ठीक है। क्या हो गया, डिक्लाइन। डिक्लाइन का मतलब अब पूरा तो खत्म नहीं, लेकिन आप ऐसे यहाँ तक मान सकते हो कि उसकी पूरी की पूरी मतलब जो एक मार्केट था वो खत्म हो गया उसके लिए, ठीक है। तो एक प्रोडक्ट की चार स्टेजेस, पहले क्या होता है, उस प्रोडक्ट का इंट्रोडक्शन होता है, इंट्रोडक्शन पीरियड। इंट्रोडक्शन पीरियड के बाद क्या होगा, उसकी ग्रोथ होगी प्रोडक्ट की। उस ग्रोथ के बाद में जो मैच्योरिटी वाला आपका कर्व होता है, ध्यान देना मैच्योरिटी वाले कर्व में ही वो पीक पे पहुंचता है और पीक से थोड़ा सा नीचे आना स्टार्ट करता है, इसलिए मैंने ये कर्व पूरा बनाया हुआ है। देन डिक्लाइन में तो आपका पूरा नीचे ही जाएगा, ठीक है। चलो अब इसको समझते हैं क्या पीरियड, किस पीरियड में क्या क्या चीज़ें हो रही होती हैं। अच्छा एक चीज़ और आप यहाँ पे याद रखना, कभी भी जो आपका इंट्रोडक्शन होता है किसी भी प्रोडक्ट का, ये तो आपकी चार स्टेज हो गई, ठीक है, ये प्रोडक्ट साइकिल की, लेकिन आपको कहीं-कहीं ये भी मिलेगा कि कलर कौन सा ले लूँ, वायलेट लेता हूँ। यहाँ पे आपका इंट्रोडक्शन से पहले उस प्रोडक्ट का आपको डेवलपमेंट करना होता है, ठीक है। तो कहीं-कहीं आपको ये भी दिख सकता है, अगर ऑप्शन में आपको डेवलपमेंट दिखता है और पूछता है कि what is the first step of the, which is the first stage of any product life cycle, तो वहां पे अगर डेवलपमेंट का ऑप्शन है तो वो टिक कर देना। बट स्टिल जो अपने ये लेविट हैं, इन्होंने जो बताया था वो बोले कि इंट्रोडक्शन से इन्होंने अपना जो आर्टिकल्स थे वो स्टार्ट किए, बट जैसे जैसे आगे इसमें एडिशंस हुए और प्रोडक्ट साइकिल में अपने अपने कॉन्सेप्ट डाले गए, तो एक ये भी डाला गया कि जो डेवलपमेंट होता है किसी भी प्रोडक्ट का वो भी उसकी लाइफ साइकिल का ही पार्ट है। तो ये आपका एक तरीके से आप इसको बस समझ लो, क्वेश्चन जैसा भी आपसे फिर डिमांड करेगा उसके अकॉर्डिंग हमें जाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो मैं आपको हर एस्पेक्ट दिखा के चल रहा हूँ क्योंकि समझना जरूरी है इन चीज़ों को। ऐसे अगर आप रट्टू तोता बन के पढ़ते रहोगे, अच्छा तोते का आपने मुझे बताया क्या साइंटिफिक नेम, जिन्होंने नहीं बताया है ना उल्टा लटकाऊंगा आके, भूल गए हो तो। हाँ चलो, देखो यार, अब क्या हुआ, हमने प्रोडक्ट को सबसे पहले डेवलपमेंट कर लिया, फिर होता है ये बहुत ये सबसे क्रूशियल पार्ट होता है आपका किसी भी प्रोडक्ट का इंट्रोडक्शन। आपका अगर प्रोडक्ट इंट्रोडक्शन के साथ ही धड़ाम बोल गया, यानी कि आपका इंट्रोडक्शन आपने कराया वो ठीक से नहीं हो पाया, इंट्रोडक्शन आपका लोगों तक बात ही नहीं पहुँच पाई आपकी ठीक से, तो वो प्रोडक्ट क्या ही ग्रोथ करेगा, यहीं के यहीं उस प्रोडक्ट की कहानी खत्म हो जाएगी, जैसे कि आपका नैनो के साथ हुआ। नैनो की पूरी केस स्टडी आपको मैं बता चुका हूँ सीआरएम में। इन लोगों ने जो हमारे जो कस्टमर्स थे उनके माइंड को एक तरीके से ये सही से जो इनका पहला स्टेप होता है आपका स्ट्रेटजी बनाने वाला, अब याद आ रहा है सीआरएम का मॉडल बताया था वहाँ पे स्ट्रेटजी, बिजनेस स्ट्रेटजी है ना, तो ये वही फॉर्म नहीं कर पाए, तो इंट्रोडक्शन ही इन्होंने ठीक से नहीं करा पाया। देखो सारी चीज़ें रिलेट हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, आप एक चीज़ देख पा रहे हो क्या, कहीं कहीं हमें इनोवेटर्स, कहीं कहीं हमें यहाँ पे जो वॉल्स का फ्रेमवर्क था वो भी काम आ रहा है, कहीं कुछ काम आ रहा है, ठीक है, तो एवरीथिंग इज रिलेटेड है ना। तो नैनो का क्या हुआ यहाँ पे इंट्रोडक्शन ही ठीक से नहीं करा पाए इन्होंने, ये समझा ही नहीं पाए हम किसके लिए लेके आए हैं, बिकॉज इनकी कोई स्ट्रेटजी नहीं थी, इन्होंने अपने टारगेट कस्टमर को पहचान ही नहीं पाए। तो नैनो फ्लॉप हो गई यहीं पे, कहाँ ही वो फिर ग्रोथ करेगी, ना मैच्योरिटी हुई ना डिक्लाइन हुई, उसका बस डेवलपमेंट हुआ एंड वो इंट्रोडक्शन के साथ ही फेल, ठीक है। तो ये चीज़ होती है, आपका प्रोडक्ट डेवलपमेंट हो गया तो आपको जब आप मार्केट में रिलीज कर रहे हो, ठीक है, तो उसका इंट्रोडक्शन प्रॉपरली होना चाहिए। क्या करते हैं इसमें, ये जो पहले वाले केस में आप प्रोडक्ट का क्या करते हो मार्केट में रिलीज, ठीक है, इंट्रोडक्शन का मतलब होता है मार्केट रिलीज करना। तो आप आज के टाइम पे कोई भी रिलीज के टाइम पे ना आप जितनी हाइप बनाओगे उतना ज़्यादा वो प्रोडक्ट बिकेगा। आज के टाइम पे अगर आप ऑब्जर्व करते होगे तो जो भी मोबाइल फ़ोन्स आते हैं, किसी एक कोई भी मोबाइल फ़ोन की कंपनी उठा लो, जैसे कि रियलमी रेडमी हो गई, ये लोग तो आजकल ऑनलाइन अपना बेचते हैं ई कॉमर्स साइट्स पे। तो सपोज करो उसने फ्लिपकार्ट पे क्या कर देते हैं, सेल है, हमारा फ़ोन लॉन्च हो रहा है, सेल है और आपके लिए टू आवर की सेल है, थ्री आवर की सेल है, या फिर फ्लैश सेल में डाल दिया। तो जब भी फ्लैश सेल वगैरह आती है आपका, तो उसमें क्या होता है, प्रोडक्ट आया वो बिक गया दो घंटे में। मैं ना आपको समझाता हूँ यार, चलो थोड़ी सी डीप बात है, बता ही देता हूँ दो तीन मिनट में। ये जो आपकी कंपनीज होती है ना, आप देखते हो रियलमी का फ़ोन आया, रेडमी का फ़ोन आया नया, या फिर शॉमी का फ़ोन आया, इन कंपनीज के फ़ोन तुरंत ही स्टॉक आउट हो जाता है। ऐसा क्यों होता है ऐसा कि तुरंत के तुरंत स्टॉक आउट हो गया? ये लोग क्या करते हैं ना, पहले वो सिलेक्टेड आइटम ही डालते हैं, उनको वो उनका ये उनका पहले से प्री प्लान्ड होता है कि आपका जो फ़ोन है वो स्टॉक आउट होना ही है एनी हाउ, वो दिखाएंगे कि स्टॉक आउट हो गया, सो दैट वो जब भी अगली बार आपको बताएं कि आप जैसे कि सपोज करो इन्होंने क्या बोला, आज आपकी थर्टींथ है, आज आपकी सेल है बारह पी एम से, आपकी सेल हुई बारह पी एम से और वन पी एम को वो सेल खत्म हो गई और इन्होंने वन थर्टी पी एम के आसपास बोल दिया स्टॉक आउट हो गया, ठीक है, स्टॉक आउट हो गया। आप लोग भी अगर कभी कोई फ़ोन बुक करना चाहोगे पहली बार में नहीं होगा, पहली सेल आउट हो गई, फिर ये बोलेंगे अब आपकी जो नेक्स्ट सेल आएगी वो सिक्सटीन्थ को आएगी। अब सिक्सटीन्थ को सारे लोग जो है प्रिपेयर होके बैठे हैं कि भैया अगर हमने नहीं कर पाया तो ये फ़ोन तो सेल आउट हो जाएगा, बहुत अच्छे फीचर्स हैं और पूरा का पूरा का पूरा इसका जो है स्टॉक बिकने लग रहा है। तो लोगों के अंदर एक क्या आ जाता है कि इसकी जो रिलीज़ है ना वो बहुत ही दमदार हुई है, इंट्रोडक्शन फ़ोन का बहुत दमदार हुआ है, इंट्रोडक्शन वीडियोज़ आती हैं फ़ोन्स की, तो फ़ोन में अब फीचर्स तो आपको डालने ही पड़ेंगे ना, तो फीचर्स अच्छे ये लोग डालते ही हैं उसमें, तो उसका इंट्रोडक्शन वीडियो काफ़ी अच्छा रहता है। एक पॉइंट ये होता है कि कस्टमर को लगता है यार सारा सामान बिक रहा है, जल्दी जल्दी बिक रहा है, एक काम करता हूँ मैं भी इसको जल्दी ले लेता हूँ, आगे पता नहीं क्या होगा नहीं होगा, सेल है तो अभी प्राइसिंग भी कम है, ठीक है, इसलिए ये टैक्टिक्स इसमें यूज की जाती है। यानी कि एक तरीके से जो मार्केट रिलीज है वो आपका दमदार होना चाहिए, तभी आपके प्रोडक्ट में आगे चल के क्या होगी, ग्रोथ होगी, ठीक है, ये होता है। खैर समझ में आया क्या? चलो अब आपकी सेकंड स्टेज आ गई। तो अब आपको यहाँ पे एक चीज क्लियर होगी कि सर यहाँ पे हमने ये जो अपना इंट्रोडक्शन का फेज है, कुछ पॉइंट्स हमें क्लियर हुए हैं, तो अब जो आपको हुए हैं वो आप अपने हिसाब से लिखो। अब मैं आपको और भी लिखाता हूँ, नहीं तो पता नहीं किस क्या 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 लिखोगे। लिखो एक बार, यहाँ पे क्या होता है, जो प्रिंसिपल गोल होता है, प्रिंसिपल प्रिंसिपल गोल होता है जो इंट्रोडक्शन स्टेज का, ये क्या है भाई, इंट्रोडक्शन स्टेज का जो प्रिंसिपल गोल है वो क्या होता है, है ना, तो ये होता है build demand for, build demand for किसके लिए डिमांड बिल्ड कर देना, प्रोडक्ट, ठीक है ना, जो भी आपका प्रोडक्ट है उसके लिए डिमांड क्रिएट कर देना। अब ये जो आपका यहाँ पे आपने देखा कि भाई आ, ये हमारा प्रोडक्ट वो आ, आपका थर्टींथ को लेके आए, फ्लैश सेल हो गई है, सिक्सटींथ को अब लोग तैयार बैठे हुए हैं, ये क्या हो रहा है, डिमांड ही तो इंक्रीज हो रही है, हाँ कि नहीं? अरे बोलो फटाफट से। ये सब करके क्या किया, डिमांड इंक्रीज, डिमांड में इंक्रीज किया। अच्छा ये जो डिमांड वर्ड यूज कर रहा हूँ ये मैं इंग्लिश ग्रामर वाला डिमांड वर्ड यूज कर रहा हूँ, मार्केटिंग का डिमांड वर्ड यूज नहीं कर रहा हूँ। एबिलिटी टू पे इसमें अंडरस्टूड है, लोग अगर फोन लेके बैठे हैं वो हमें अगर आ, आ, क्या करना है, खरीदना है कोई प्रोडक्ट, तो it means कि डिमांड तो बढ़ गई है, ठीक है, तो डिमांड वर्ड यूज करना भी ठीक रहेगा यहाँ पे, उसमें कंफ्यूज मत हो जाना। चलो खैर क्या किया है, प्रोडक्ट के लिए डिमांड बिल्ड कर दी, and and build demand for product आ जाएगा, and get it into the, and get it into the hands of consumer, hands of consumer, यानी कि जो आपका प्रोडक्ट है उसकी डिमांड बढ़ा के आपको अपने कंज्यूमर के हाथ में पहुँचा देना है अपना product. Hoping to later, hoping to later, ये देखो एक पॉइंट है, दूसरा पॉइंट देखना, hoping to later cash in on, ठीक है ना, कैश इन ऑन ये आपकी फ्रेजल वर्ब होती है, इसका मतलब होता है आ, उसको एक फायदा उठाना, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा। It's growing popularity, it's growing popularity, growing popularity. अब इसके लिए मैं आपको एक केस स्टडी बताता हूँ, बड़े ही ध्यान से आप इस केस स्टडी को जो है सुनना। अब हुआ क्या, आपने एमएक्स प्लेयर का नाम सुना होगा। एमएक्स प्लेयर ने क्या किया, पहले अपना फ्री वाला चीज़ें निकाली, यानी कि कंज्यूमर के हाथ में इसने अपना जो फ्री मूवीज अच्छा अपने प्लेटफॉर्म पे दी या फिर फ्री वेब सीरीज वगैरह दी, तो लोगों के हाथ में इसने अपना प्रोडक्ट तो पहुँचा दिया कि हमारी ये वेब सीरीज ऐसी मूवीज ला रहे हैं। अब जैसे जैसे इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ गई, इसने क्या किया, एक प्राइस टैग डाल दिया कि अगर वन मंथ का लेना है तो थर्टी रुपीज ले लो, विदाउट एनी एड चलेगा। तो क्या कर दिया, लोगों के हाथ में पहुँचा दिया, जैसे ही पॉपुलैरिटी बढ़ी एक प्राइसिंग कर दिया और इसको कैश इन ऑन करना स्टार्ट कर दिया। बात की गहराई तक पहुँच रहे हो। और डिमांड फॉर प्रोडक्ट कैसे बनती है, मैंने थर्टीन को अपनी फ्लैश सेल निकाली, ठीक है, क्या किया एक तरीके से आपका एम एक्स प्लेयर की भी जब लोगों के पास पहुंच गई, डिमांड बढ़ी है, और यहाँ पे अगर मैं थर्टींथ डेट को मैंने फ्लैश सेल निकाली और इसको बंद कर दिया बीच में ही कि भाई फ्लैश सेल जो है वो खत्म हो गई बिकॉज मेरा प्रोडक्ट स्टॉक आउट हो गया, लोगों के अंदर क्या डिजायर बढ़ेगी, अरे भाई इतना अच्छा फोन है लॉन्च हो गया तो इसको हमें भी ऑर्डर करना चाहिए, लोगों के हाथ में पहुंचेगा यहाँ भी अल्टीमेटली। और फिर अगर आपकी फीचर्स अच्छी होंगी, आपका अच्छा प्रोडक्ट होगा, तो ऑफकोर्स वो क्या करेगा, सेल बहुत ज़्यादा करेगा। अब सेल करने लग जाएगा तो अगली फेज हमारी कौन सी आ जाएगी, ग्रोथ वाली, यानी कि हम इंट्रोडक्शन स्टेज से कहाँ पे पहुंचने लग गए, फिर ग्रोथ पे आ गए। दो काम हो सकते हैं इंट्रोडक्शन पे, या तो आपका प्रोडक्ट गिर जाएगा नैनो जैसे, या फिर आपका प्रोडक्ट मोबाइल फोन कंपनीज जैसे आगे चला जाएगा जो रियलमी और रेडमी ने किया है, ठीक है। चलो ग्रोथ फेज में क्या होता है अब, तो ग्रोथ पीरियड में <clears throat> तो अब ग्रोथ पीरियड में जैसे ही एंटर किया है तो यहाँ पे इसकी जो प्रोडक्ट था वो बिकना तो स्टार्ट हो ही गया होगा। अच्छा, बैकग्राउंड में अगर आपको थोड़ी सी नॉइज़ वगैरह लगे तो माइंड दैट. अब यहाँ पे क्या हो रहा है आपको कि ग्रोथ वाले पीरियड में आपका सामान वगैरह बिकना तो स्टार्ट हो गया। इस केस में क्या किया जाता है, आपका जो अब प्रोडक्ट आ गया है मार्केट में, इसमें आप क्या करोगे, कुछ इन्हेंसमेंट करोगे। प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है इसको मेंटेन, यानी कि जिस क्वालिटी पे आपने अपना प्रोडक्ट लॉन्च किया उसको तो मेंटेन रखोगे, और अगर आप इसमें कुछ एडिशनल फीचर्स देना चाहते हो, एडिशनल सर्विसेज देना चाहते हो जिससे कि और ज़्यादा ग्रोथ हो, ठीक है ना। ग्रोथ टाइम पे क्या करेंगे हम, और भी ज़्यादा अच्छा इसे बनाने की कोशिश करेंगे। तो याद रखना कि आपका ग्रोथ स्टेज में क्या-क्या होता है। ग्रोथ स्टेज की बात कर रहे हैं, देखना यहाँ पे ग्रोथ स्टेज, ग्रोथ स्टेज में आपका क्या-क्या होगा कि एक तो आपका सबसे पहले यहाँ पे प्रोडक्ट की हम क्वालिटी को इम्प्रूव करेंगे, ठीक है। क्या होगा, प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाएगा, मेंटेन किया जाएगा, और इसमें एडिशनल फीचर्स आपकी डाली जाएंगी, एडिशनल फीचर्स हो गई या फिर आपकी क्या हो गई सर्विसेज, क्लियर है। देन आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स हैं, क्योंकि अब आपका ग्रोथ हो रही है तो डिमांड बढ़ेगी ना, डिमांड बढ़ेगी यानी कि आपका सप्लाई आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, तो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स यहाँ पे आपको मेंटेन करने होते हैं, यानी कि आपको एक तरीके से जो सप्लाई हो रही है उस पर ध्यान देना होता है। एक ये क्वेश्चन आपका बनता है कि सप्लाई सप्लाई की जो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन की है या फिर सप्लाई है उस वो ऐड कहाँ की जाती है, ठीक है ना, ऐड कौन से स्टेज पर की जाती है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की, तो ग्रोथ स्टेज पर, ठीक है। देन आपका डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, फिर आपका प्रमोशन, ठीक है ना, प्रमोशन किया जाता है ज़्यादा से ज़्यादा कि भाई और भी ज़्यादा ब्रॉडर ऑडियंस तक हम पहुंच पाएँ, ठीक है, प्रमोशंस किए जाते हैं आपके इसमें। फिर आ जाती है यहाँ पे मैच्योरिटी स्टेज। अब मैच्योरिटी स्टेज में सबसे पहली बात समझना, अगर आपका किसी क्वेश्चन में ये पूछा जाए प्रोडक्ट की ऐसी कौन सी स्टेज होती है जहाँ पे आपका ग्रोथ भी दिखती है हमें और उसका डिक्लाइन भी दिखता है, तो अगर आप देखोगे तो मैच्योरिटी में हाईएस्ट पॉइंट होता है ग्रोथ का एक, और ग्रोथ के पहले भी आपका देखोगे, अगर आप इस चार्ट को ध्यान से देखोगे तो ग्रोथ यहाँ पे होती जा रही है इस पॉइंट तक, फिर इस पॉइंट से यहाँ पे कहीं ना कहीं डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गया। तो मैच्योरिटी ही वो स्टेज होता है जहाँ पे आपके प्रोडक्ट की ग्रोथ भी हो रही है, डिक्लाइन भी हो रहा है, और यहाँ पे आपका मैक्सिमम ग्रोथ का टाइम पीरियड भी इसके अंदर ही होता है, ठीक है। अरे बोलो हाँ। तो अब यहाँ पे क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग ग्रोथ धीमे धीमे आपकी कम होनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, क्योंकि अब क्या होगा आपका कई सारे यहाँ पे कंपनीज आपके आप जब देखो ग्रोथ होती है तो ऑफकोर्स यहाँ पे जो कंपटीशन है वो बढ़ेगा। का जो अगली जो और कंपनीज होंगी वो अलग अलग टैक्टिक्स बनाती हैं कि इसकी ग्रोथ को रोक करके हम अपना प्रोडक्ट और बेच पाएँ, ठीक है। तो ये सब रहता है यहाँ पे। तो अब बेसिकली जब मैच्योरिटी की स्टेज आती है तो जो आपके प्रोडक्ट हैं, प्रोडक्ट फीचर्स को आपको डिफ्रेंशिएट करना होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया ग्रोथ स्टेज पे हमने क्या किया, कुछ एडिशंस कर दिए, फीचर्स लगा दिए अपने हिसाब से, हमने सर्विसिंग एक्स्ट्रा दे दिया। बट जब आप मैच्योरिटी की स्टेज में आओगे तो आपको प्रोडक्ट में क्या करना पड़ेगा, डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा कॉम्पिटिटर से। अगर क्वेश्चन पूछा जाए हम अपने प्रोडक्ट को डिफ्रेंशिएट कब करते हैं, differentiation of product from competitors, from competitors, ये किस स्टेज में किया जाता है? ये किया जाता है आपका मैच्योरिटी की स्टेज में, क्योंकि आपका प्रोडक्ट धीमे धीमे गिर रहा है। आपने अगर टाइम रहते उसको और भी अपने कॉम्पिटिटर से इंप्रूव नहीं किया तो वो नीचे गिरता चला जाएगा, डिक्लाइन फेज में आ जाएगा। डिक्लाइन फेज में जाने से बचाना है तो आपको प्रोडक्ट को और लोगों की जो प्राइसिंग है उससे थोड़ा सा अच्छा करना पड़ेगा, ठीक है, ये बात। अब प्राइसिंग जो होती है आपका मैच्योरिटी स्टेज में जो आपकी प्राइसिंग होती है, प्राइसिंग आप इसमें क्या करोगे, प्राइसिंग अपनी धीमे धीमे कम करोगे कंपटीशन से, क्योंकि जब आप प्राइसिंग करोगे तो हो सकता है कि आपका सामान और भी बिकने लग जाए, ठीक है, ये चीज़। देन आपका डिस्ट्रीब्यूशन जो है आप और इंटेंसिव कर देते हो, यानी कि आपका जो अब यहाँ पे देखना डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करोगे कि मेरा जो आइटम है या फिर मेरा जो प्रोडक्ट है वो मेरे कॉम्पिटिटर प्रोडक्ट से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट हो पाए, लोगों तक ज़्यादा पहुँच पाए, रिटेलर्स तक ज़्यादा पहुँच पाए। जब रिटेलर्स तक ज़्यादा पहुँचेगा तभी आपका सामान ज़्यादा बिकेगा, ये सब इसमें होता है। और आप प्रमोशन करने लगते हो, प्रमोशन किस लेवल का होता है, प्रमोशन प्रमोशन होता है आपका प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन लेवल पे। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन लेवल पे आपका प्रमोशन किस स्टेज पर किया जाता है, तो प्रमोशन की सॉरी तो मैच्योरिटी की स्टेज में किया जाता है, ठीक है। अब डिक्लाइन में क्या होता है, डिक्लाइन में तो फिर अब आप, आप अगर ये सब चीज़ें मेंटेन नहीं कर पाए तो आपका प्रोडक्ट यहाँ पे धीमे धीमे क्या है गिरना स्टार्ट हो जाएगा, उसका डिक्लाइन आपका प्रोडक्ट का स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब डिक्लाइन आपका जब प्रोडक्ट होता है तो धीमे धीमे अब उसका मार्केट पूरा खत्म हो जाएगा, आप उसे इंप्रूव नहीं कर पाए, जैसा कि आपका नोकिया की कैटेगरी में हुआ है, नोकिया केस में हुआ है, नोकिया अपना मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया। आप ब्लैकबेरी को देख लो, ब्लैकबेरी जो है अपना मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया, तो आज के टाइम में आपको ब्लैकबेरी के फ़ोन्स वगैरह कहाँ ही देखने को मिलते हैं, नोकिया के फ़ोन्स वगैरह नहीं मिलते ज़्यादा, क्योंकि वो सस्टेन ही नहीं कर पा रहे हैं। वो जो कंपटीशन बढ़ा है आज के टाइम पे जिस लेवल का, उस लेवल पे वो अपने आप को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने प्रोडक्ट को अपनी फीचर्स उतनी ऐड की नहीं, ठीक है, वो उस टाइप की डिमांड पूरी नहीं की जो उनके कस्टमर की आ रही है। बताओ ये कौन सी डिमांड होती है जिससे कि डिक्लाइन स्टार्ट हो जाएगा? क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, कौन सी डिमांड आप अपने कस्टमर की पूरी नहीं करोगे तो आपका प्रोडक्ट डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाएगा? बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। तो ये होता है डिक्लाइन फेज में। अब डिक्लाइन फेज में आपको क्या करना होगा, या तो आप क्या डिक्लाइन फेज में एक अच्छा वर्ड यूज किया जाता है, एक तो आप ये क्या करो, या तो रेजोनेट कर दो, जैसा कि मोटोरोला ने किया, ठीक है। मोटोरोला ने क्या किया, रेजोनेट कर दिया अपने प्रोडक्ट को, लेकिन ये भी सस्टेन नहीं कर पाए। लेनोवो को इन्होंने अपना बेच दिया, जो इसकी बस ब्रांड ब्रांड है मोटोरोला, बट इसके पीछे अब लेनोवो आ चुका है। स्टिल इन्होंने जो है थोड़ा रेनोवेट किया, रेजोनेट किया इसको, कोई दिक्कत नहीं है। नाउ अब क्या है यहाँ पे आपका डिक्लाइन फेज में एक वर्ड यूज किया जाता है, आप क्या करो, हार्वेस्ट करो प्रोडक्ट को। क्या करो, हार्वेस्ट द प्रोडक्ट। प्रोडक्ट को हार्वेस्ट करने का मतलब क्या होता है कि आप जो उसकी कॉस्टिंग है उसको रिड्यूस कर दो और इसको कंटिन्यूसली अपना ऑफर करते रहो। <clears throat> तो आपने कॉस्ट कटिंग कर दी और आप इसे कंटिन्यू कर रहे हो ऑफर करना किसको, जो आपके लॉयल कस्टमर्स हैं, ठीक है ना, यानी कि जो कस्टमर्स आपसे पहले से जुड़े हैं। अब आप धीमे धीमे सबसे पहला काम होगा उनको तो रिटेन करके रखो, उनको आप कॉस्ट कटिंग करके दो, आप उनको ऑफर लगा के दो या कुछ भी करके दो, इसको बोलते हैं हार्वेस्ट द प्रोडक्ट। फिर अब आप डिक्लाइन स्टेज से कैसे उठोगे, लॉयल कस्टमर को बनाया, फिर आपने उसमें और फीचर्स ऐड करे, उनमें आप इंप्रूवमेंट करोगे। और आपके जो स्विचर्स हैं, अब देखो यहाँ पे होते हैं ना, मैंने आपको बताया था कस्टमर के बिहेवियर में स्विचर्स होते हैं, कोई स्विच करके जा रहा है तो उसको आप रोक सकते हो, कैसे रोक सकते हो, ऑफर लगा के अच्छी अच्छी सर्विसेज दे के उसको, ठीक है। तो ये सब काम हमें डिक्लाइन स्टेज में करने होते हैं। क्लियर है बात? तो अपना ये कितनी, ये टोटल पाँच स्टेज हो गई और डेवलपमेंट वाले में तो डेवलप करते हैं, वो आपको कहीं कहीं देखने को मिलेगा। ये हो गया आपका पूरा प्रोडक्ट फिनिश यहाँ पे। अब आपका प्रोडक्ट से कोई सिंगल क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, ठीक है। Now we are coming on services, ठीक है। अब हम बात करेंगे सर्विसेज क्या होती हैं। यहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस बनते हैं आपका, बेसिकली जो सर्विस के कैरेक्टरिस्टिक हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा आपसे। मैं सबसे पहले तो आप सर्विसेज की डेफिनेशन यहाँ पे लिखो कि क्या बेसिक डेफिनेशन होती है सर्विसेज की। सबसे पहली डेफिनेशन यहाँ पे दी गई बैरी और पारासुमन के द्वारा, ठीक है ना। किसने दी है ये? बैरी और परशुरम, परशुरमन। अब ये परशुरमन अगर आपको याद हो तो कौन थे भाई परशुरमन? तो इन्होंने क्या कहा कि सर्विसेज क्या हैं आपकी, सर्विसेज क्या हो जाएँगी, ये क्या होती हैं, एक इनटेंजिबल प्रोडक्ट होती हैं, ठीक है। इन्होंने क्या कहा, इनटेंजिबल प्रोडक्ट्स। कैसे हैं भाई इनटेंजिबल, जिनको आप टच नहीं कर सकते, ऑफ कोर्स नहीं कर सकते, ठीक है ना। इन्वॉल्विंग आ, जिसमें कि क्या होगा, इन्वॉल्विंग आ डीड, ठीक है। डीड होता है किसी का कुछ काम करना। अब परफॉर्मेंस, उसमें कोई आपकी परफॉर्मेंस हो सकती है, जैसे कि आप अगर कपिल शर्मा शो देखने जाते हो, आप क्या देखने जाते हो, उसकी परफॉर्मेंस देखने जाते हो ना, वो एक इवेंट है और आप उसकी सर्विसेज ही तो लेके आ रहे हो, ठीक है, परफॉर्मेंस होगी। देन इसके बाद में आपका <clears throat> क्या हो जाएगा, एन एफर्ट, ठीक है ना, कोई एक ऐसा एफर्ट, कोई एक ऐसा एफर्ट जिससे कि that can not be, that can not be, can not be physically possessed, physically, physically possessed. अब जरा ध्यान से समझना इसका मतलब क्या है, ये पजेस्ड लिखा हुआ है, अच्छे से लिख लेना। ऐसे <coughs> जो सर्विसेज होती हैं वो ऐसे इंटेंजिबल प्रोडक्ट हैं जिनमें क्या होता है आपका, कोई एक डीड होती है, कोई परफॉर्मेंस है, कोई ऐसा एफर्ट है जिसको आप फिजिकली पजेस नहीं कर सकते हो। अब इंटेंजिबल है तो ऑफकोर्स आप उसे फिजिकली पजेस तो नहीं कर सकते हो, ठीक है, बट वो उसमें क्या होगा, कोई एक ऐसा काम किया गया होगा आपके लिए, कोई परफॉर्मेंस की गई होगी आपके लिए, कोई एफर्ट किया गया होगा, ठीक है। ये होता है आपका सर्विसेज की definition according to Berry and Parasuraman. But यहाँ पे सर्विसेज की जो सबसे कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन दी है ठीक है, सर्विसेज की एक कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन दी है किसने, तो यहाँ पर आपका आएगा क्रिश्चियन ग्रॉनरूस। ठीक है, किसने दी है? क्रिश्चियन ग्रॉनरूस ने जो है इसकी फिर सबसे सही डेफिनेशन दी, ग्रॉनरूस। तो इन्होंने सारी चीजें इंक्लूड करके बताया। सबसे पहले तो वो डेफिनेशन लिखो, काफी कॉम्प्रिहेंसिव है। क्या बोला इन्होंने? इन्होंने बोला कि अ सर्विस, यानी कि जो सर्विस है, is an, is an activity. ठीक है, सर्विस क्या होती है? कोई एक्टिविटी होती है और सीरीज, ठीक है, कोई एक्टिविटी है या फिर सीरीज है of more than, series of more than, क्या भाई, मोर, मोर बोल दो या फिर मोर और लेस, मोर और लेस, मोर और less intangible nature, more और लेस इंटेंजिबल नेचर, यानी कि ये जो आपकी <clears throat> ये जो आपकी सर्विस है वो एक एक्टिविटी है या फिर एक सीरीज ऑफ मोर और less intangible nature that normally, that normally, एक बार पहले आप इसको लिख लो फिर मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है ना। क्या होगा? दैट नॉर्मली नॉट नेसेसरीली, ध्यान देना, normally but not necessarily, not necessarily takes place in interaction, takes place in interaction, interaction. अब देखो ये इंटरेक्शन किसके बीच में होगा? बिटवीन द कस्टमर, ठीक है, बिटवीन द, नीचे आते हैं थोड़ा सा, बिटवीन द कस्टमर। अच्छा, राइटिंग समझ में आ रही है ना? जिसको नहीं आ रही है उल्टा लटका दूँगा, मैं साथ में बोलता भी जा रहा हूँ, मेरे वर्ड्स पे अच्छे से ध्यान देना। क्या है? Between the customer and service employees, and service employees, मतलब कि जब भी आपका कस्टमर्स का और सर्विस एम्प्लॉइज का क्या होता है, एक तरीके से इंटरेक्शन होता है, तो वहाँ पे आपका कोई इंटेंजिबल नेचर की सर्विस दी जा रही है या फिर इंटेंजिबल नेचर का कुछ आपको एक्टिविटी दी जा रही है, तो वो सर्विस होती है। लेकिन ध्यान देना ये जरूरी नहीं है कि जब जब इंटरेक्शन हो तब तब आपको, अ, कोई ना कोई सर्विस मिले, तो नॉट नेसेसरीली, इसलिए यहाँ पे यूज किया गया है। अ, तो सर्विस एम्प्लॉइज हो गया। आगे क्या लिखोगे भाई? एंड, एंड या फिर और, ठीक है ना, एंड या और physical resources, physical resources, physical resources हो गया, ठीक है। देन आपका क्या होगा? और गुड्स, और गुड्स, फिर आपका एंड या और। अभी मैं समझाऊँगा ये हम क्यों यहाँ पे एंड या और का यूज कर रहे हैं। एंड या और आपका system of the service provider, system of the service, of the service provider, यानी कि आप यहाँ पे इस सब का यूज करोगे, which are provided as a provider, which are, which are provided, provided as the, कैसे भाई, as the solutions to customers problem, solutions to customer problems, to customer problems, ठीक है। ये आपका कस्टमर लिखा हुआ है, राइटिंग ठीक ठाक लग रही है ना, वैसे थोड़ी सी गंदी हो गई ज़्यादा, <laughs> कोई नहीं। देखो अब क्या बोला गया यहाँ पे, ध्यान से सुनना। उसने क्या बोला, आ, अब ये जो क्रिश्चियन ग्रॉनरूस थे इन्होंने क्या बोला कि जो सर्विस होती है वो एक एक्टिविटी है या फिर आपका सीरीज ऑफ इंटेंजिबल नेचर है, जिसमें कि आपका नॉर्मली, नॉर्मली होता है ऐसा जब इंटरेक्शन होता है आपका किसका भाई, interaction between customer and service employee होता है, तो अब कस्टमर क्या-क्या अवेल करता है, ध्यान देना, उसके जो फिजिकल रिसोर्सेज हैं आपके सर्विस एम्प्लॉय के, यानी कि जब आप सपोज करो आप अपने लैपी की सर्विसिंग कराने गए तो सबसे पहली बात तो वो आपके लैपी की सर्विसिंग करके देगा ही देगा, लेकिन आप उसके फिजिकल रिसोर्सेज का भी वहाँ पे क्या करोगे, यूज़ करोगे, क्योंकि उसकी शॉप में जाके आप बैठोगे, ठीक है, आप वहाँ पे अगर उसकी सर्विस सेंटर में एसी वगैरह लगा हुआ है उसका यूज़ करोगे, तो ये सब क्या है, उसके फिजिकल रिसोर्सेज हैं, लेकिन यूज़ आप कर रहे हो, ठीक है ना। अब ये नहीं आप ये कहोगे हमें ठंडी हवा खा के आया, तो ये कोई टेंजिबल तो है नहीं, है ना, इंटेंजिबल ही है। और गुड्स या फिर उसके जो गुड्स हैं, फिजिकल रिसोर्सेज हैं, आपने उसका यूज़ किया, या फिर उसका जो सिस्टम है सर्विस प्रोवाइडर का, आपने उसका यूज़ किया, क्योंकि आप अपना सही कराने गए, उसने सही करके दे दिया, सर्विसिंग दी है आपको, ये हो गया। या <clears throat> या फिर आप सपोज करो किसी कपिल शर्मा शो में गए लेटेस्ट से, वहाँ पर आप जाके बैठोगे, बैठने की आपकी कुछ एक व्यवस्था वगैरह होगी जो भी है, तो वहाँ पे आप बैठोगे, बैठ के आओगे, या फिर आपको पानी वगैरह सर्व किया जा रहा है, तो ये सब आप क्या है वहाँ के सिस्टम का यूज़ करके आते हो। ये सभी प्रोवाइड किया जाता है as a solution to the customer problem, ठीक है, ये चीज़ हो गई। डेफिनेशन एक बार याद रखना, इसमें जो वर्डिंग्स यूज हुई हैं इससे क्वेश्चंस बन जाते हैं। अब लिखो यहाँ पे करेक्टरिस्टिक्स ऑफ सर्विसेज, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ सर्विसेज, यानी कि जितनी भी सर्विसेज होती हैं उसके कितने करेक्टरिस्टिक होते हैं, तो याद रखना हमेशा टोटल आपके फाइव करेक्टरिस्टिक्स होते हैं किसी भी सर्विसिंग के, ठीक है। फाइव नहीं, टोटल सिक्स होते हैं, ठीक है, सिक्स होते हैं टोटल। कौन कौन से होते हैं इनके नाम तो आपको याद रखने ही रखने हैं एनी how, ठीक है। क्या लिखोगे भाई, पहला वाला, पहला हो जाता है आपका, रेड कलर से इसको लिखेंगे हम, सबसे पहला हो जाता है आपका इंटेंजिबिलिटी, ठीक है, क्या हो जाता है, इंटेंजिबिलिटी। इंटेंजिबिलिटी मतलब सर्विसेज कैसी होती है, इंटेंजिबल होती है, तो कैरेक्टरिस्टिक है ही सही, ये तो आपको पता भी होगा। दूसरा होता है इनसेपरेबिलिटी, ठीक है ना, इनसेपरेबिलिटी यानी कि इनसेपरेबिलिटी होती है किसी भी सर्विस में, किस किस चीज की। अब तो इनसेपरेबिलिटी होती है production and consumption, inseparability of production and consumption, and consumption. Clear है? अगर आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछ लेता है कि किस प्रोसेस में there is inseparability of production and consumption, तो याद रखना उसका आंसर फिर सर्विसेज हो जाएगा। तो क्वेश्चन ऐसे घुमा फिर आगे कहीं से भी पूछ सकता है, तो आप लोग क्वेश्चन की वर्डिंग्स पे पूरा पढ़ते नहीं हो, हमेशा क्वेश्चन को पूरा पढ़ा करो, एक एक शब्द लिखा क्या गया है, ठीक है। थर्ड नंबर पे आता है अपना हेट्रोजेनिटी, ठीक है, क्या बोलते हैं, हेट्रोजेनिटी। समझाऊंगा अभी ये सब क्या क्या है, एक बार लिख लो। फिर आपका फोर्थ नंबर पे आ जाता है पेरिशेबिलिटी, ठीक है ना, क्या बोलते हैं इसको, पेरिशेबिलिटी। पेरिशेबिलिटी भी करेक्टरिस्टिक है। देन फिफ्थ नंबर पे आ जाता है क्लाइंट बेस्ड रिलेशनशिप। सर्विसिंग में क्या होता है आपका, क्लाइंट बेस्ड रिलेशनशिप होती है, रिलेशनशिप, क्लियर हो गया। देन आपका सिक्स्थ नंबर पे आ जाता है कस्टमर कॉन्टैक्ट। क्या हो जाता है भाई, कस्टमर कॉन्टैक्ट हो जाता है सिक्स्थ नंबर पे। नाउ अब ये क्या क्या चीजें हैं, सबसे पहले तो एक करेक्टरिस्टिक है, ये आपको हमेशा याद रखने हैं, क्लियर है। ये क्वेश्चन आपका मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप प्रोडक्ट एंड सर्विसेज से क्वेश्चन आएगा तो ये क्वेश्चन आना मस्ट होता है। अब देखो जब मैंने आपसे बात की इंटेंजिबिलिटी की, अब इंटेंजिबिलिटी होती है किसी भी प्रोडक्ट में क्या होती है, टेंजिबिलिटी होती है, आपको पता होगा। सपोज करो आप कार खरीदने गए तो आप कार का लुक देख सकते हो, कार का मॉडल देख सकते हो, उसकी आप टेस्ट ड्राइव कर सकते हो। तो यानी कि आप किसी भी प्रोडक्ट की क्या कर सकते हो, एक तरीके से उसको आप टेस्ट कर सकते हो, ठीक है, एक तरीके से आप उसके लुक्स को देख सकते हो, यानी कि जो भी है आप एक अपना माइंड में उसका एक प्रीसेट कुछ रख सकते हो। बट जब भी हम इंटेंजिबिलिटी या फिर सर्विसेज की बात करते हैं, जब भी आपके सामने आएगा प्योर सर्विसिंग, ठीक है, मैंने आपको बताया हुआ है प्योर सर्विस क्या होती है। तो प्योर सर्विस का जब भी आपके सामने ये वर्ड आएगा, इसका मतलब है कि आप कुछ वेरीफाई नहीं कर पा, देखो बिफोर बाइंग हम क्या कर सकते हैं, कार को टेस्ट वगैरह कर सकते हैं, लेकिन वेरीफाई कर सकते हैं, लेकिन बिफोर बाइंग आप किसी भी सर्विस को आप क्या कर सकते हो, फील नहीं कर सकते हो, है ना। यानी कि आप उसको कोई भी टेस्टिंग नहीं कर सकते, उसको टच नहीं कर सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, स्मेल नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सब आता है इंटेंजिबिलिटी में। नाउ सेकंड नंबर है हमारा इनसेपरेबिलिटी। ध्यान से समझना आप इसको, जब भी आपको कोई सर्विस दी जा रही है, आ, अब जरा मेरी बात को बहुत गौर से सुनना, कोई एक प्रोडक्ट है, सपोज करो आप जब कार लेने जाते हो तो उसका प्रोडक्शन कहीं और होता है ना, प्रोडक्शन यहाँ पे फैक्ट्री में होगा और आपको कार बेची बहुत दूर जा रही होगी किसी रिटेलर के पास या फिर जो भी आपका जिसकी वहाँ पे वो होगी, क्या बोलते हैं, स्टोर होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे करना क्या, यहाँ पे क्या होता है, आपका प्रोडक्शन अलग है, कंजम्पशन अलग है, इनकी इनके बीच में क्या है, सेपरेबिलिटी है, यानी कि अलग अलग है, सेपरेट है। लेकिन जब मैं सर्विसिंग की बात करूंगा तो सर्विसिंग में जहां प्रोडक्शन होता है ना वहीं कंजम्पशन होता है। यानी कि जब आप कपिल शर्मा शो देख रहे हो तब आप वहां पे वो प्रोड्यूस भी तो तभी कर रहा है, अपने सारे के सारे जो भी एक्ट वो प्रिपेयर करके आया है वो प्रोड्यूस कब कर रहा है, आपके जस्ट नाउ प्रोड्यूस किया और आपने तभी उसको कंज्यूम कर लिया। तो ऐसा नहीं है कि सर्विस का प्रोडक्शन अलग हो, कंजम्पशन अलग हो। अब बात समझ गए, दिमाग में बैठ गई होगी बात पूरे ध्यान से, है ना। तो जब भी सर्विसिंग का आपका प्रोडक्शन होता है तभी आपको उसका यूज करना पड़ता है, सिंपल सी बात है। ऐसा नहीं होगा कि सर्विसिंग प्रोड्यूस करके पहले हो रख दी गई और आप बाद में उसका कंजम्पशन कर रहे हो, ठीक है। अब आप बोलोगे सर वीडियो रिकॉर्डिंग होती है, हम टीवी में देखते हैं, ये सब भी तो है। तब भी आप जब, जब टीवी देख रहे हो ना, तब आपकी आंखों के सामने जो चलचित्र चल रहे हैं वो उस टाइम वो प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। वो आपकी जो सर्विस है ना, आपकी सर्विसेज में क्या है, क्या आपने के एस एस की सर्विसिंग ली? नहीं, यहाँ पे आपने उस टीवी की सर्विसिंग ली है, उस टीवी में जो डिश टीवी चल रही है उसकी सर्विसिंग ली है। तो उस सर्विसिंग का प्रोडक्शन कब हो रहा है, एट द टाइम जब आप उसे देख रहे हो। फोन में आप डेटा से देख रहे हो ना, डेटा से आप डेटा की सर्विसेज ले रहे हो, बहुत सारी सर्विसेज होती हैं उस केस में आप फोन की सर्विसेज ले रहे हो, ठीक है। तो ये क्या होता है, आपका प्रोडक्शन उसी टाइम हो रहा है जब आप उसका कंजम्पशन कर रहे हो। तो ये चीज़ याद रखना, ठीक है, कोई इसमें आपको डाउट नहीं आना चाहिए। देन आपका आता है हेट्रोजेनिटी। हेट्रोजेनिटी का क्या मतलब है कि इसमें जो है अलग-अलग सर्विसेज में अलग-अलग टाइप का डिफरेंस हो सकता है, समझना ध्यान से। अब आपने आ, कोई भी एग्जांपल ले लो, कपिल शर्मा शो का ही उठा लो, आप इसकी सर्विसेज लेने गए तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि ये उतना ही अमाउंट ऑफ आपको हंसाएगा हर एपिसोड में, किसी एपिसोड में ज़्यादा हंसा सकता है, किसी एपिसोड में कम हंसा सकता है। तो हेट्रोजेनिटी बोलते हैं असमानता को, यानी सर्विसेज में क्या होता है, हर किसी के लिए जो अलग-अलग सर्विसेज ले रहा है तो उसके लिए different amount of services provided होगी, क्योंकि ऐसा नहीं, सर्विसिंग में कोई आपका मेजरमेंट तो है नहीं, कोई प्रोडक्ट तो है नहीं जैसे आप टच करके फील करके ले आओ, कार एक ले आओ सेम मॉडल की सारी सेम सेम होगी। सर्विसेज में क्या होता है कि सपोज करो आपको आ, किस आपको अगर एक कस्टमर गया है तो उसको अलग टाइप की मिले, बी टाइप का गया है, बी कस्टमर गया है तो उसको अलग टाइप की मिले, है ना। क्योंकि आपका जो कपिल शर्मा शो है, हो सकता है कि आप उसका किसी एपिसोड में बहुत ज़्यादा हंस लो, बहुत ज़्यादा फनी एक्ट्स हो जाएं, बट किसी शो में आप नहीं हंस पाओगे इतना। तो ये क्या हुआ, उसने जो सर्विसेज प्रोवाइड करी हैं, हेट्रोजेनिटी आ गई ना इसमें, यानी कि असमान हो गई ना सर्विसेज। तो सर्विसेज जो होती हैं उनका एक कैरेक्टरिस्टिक ये है कि उनके बीच में असमानता पाई जाती है। क्लियर है मेरी बात, समझ में आती है क्या इतनी सी? हम्म अब ये आप पेरिशेबिलिटी का मतलब समझना। पेरिशेबिलिटी का क्या मतलब होता है, इसे हिंदी में देखो सबसे पहले क्या बोला जाता है, भंगुरता, ठीक है ना, यानी कि वो बोलते हैं ना क्षण भंगुर या फिर भंगुरता, इसको हिंदी में बोला जाता है भंगुरता। भंगुरता यानी कि जल्दी खत्म होने वाला, यानी कि पेरिशेबिलिटी है। अब जरा इसको आप थोड़ा सा ध्यान से समझना क्या होता है, पहले आप इसका एग्जाम्पल समझो तो आपको ज़्यादा इसमें क्लैरिटी आएगी। इसने क्या, इसमें क्या होता है कि जैसे कि आप फिजिकल गुड्स को क्या कर सकते हो, और आप इनको स्टोर करके रख सकते हो। जैसे कि आपने अपना कार का मॉडल्स निकाल दिए, एक बार में नहीं बिकी तो वो रखी रहेगी स्टोर होके, बाद में धीमे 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 बिकती रहेगी। अरे बोलो हाँ, फोन्स के केस में भी ऐसा ही होगा, फ़ोन एक बार में नहीं बिका तो अगली सेल में बिक जाएगा, उसकी अगली सेल में बिक जाएगा। लेकिन जो सर्विसेज होती हैं, एक बार अगर वो प्रोड्यूस हो गई तो फिर वो तो भाई अगर आपकी पूरी बिकती है तो ठीक, नहीं बिकती है तो ठीक, बिकॉज उसका प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन तो एक साथ होता है। प्रोडक्शन के साथ अगर उसका कंजम्पशन हो गया तो ठीक है एक बार में, अगर वो इतने लोग नहीं ले पाए तो वो वेस्ट हो जाएगी। अब इसका एग्जाम्पल आप ऐसे समझो, जो एयरलाइंस होती हैं, ठीक है, एयरलाइंस हो गई, एयरलाइन में आप क्या करते हो, टिकट की आपने बुकिंग करी और सीट वगैरह आपकी पूरी नहीं भर पाई। अब सीट पूरी नहीं भर पाई और आपकी जो एयरलाइन है वो निकल चुकी है, टेक ऑफ कर चुकी है, तो यहाँ पे उसकी सपोज करो टेन सीट वेकेंट है, तो यहाँ पे लॉस हो गया ना। सर्विस सर्विस तो वो दे रहा है, कंजम्पशन उसी टाइम पे लोग कर रहे हैं, जैसे ही उसने उड़ना शुरू किया और उसने डिस्टेंस ट्रैवल करनी शुरू की, यानी कि उसने प्रोडक्शन शुरू कर दिया सर्विसिंग ने अपना, और लोगों ने उसका कंजम्पशन शुरू कर दिया क्योंकि वो ट्रैवल करते हुए जा रहे हैं। लेकिन अगर टेन सीट्स ये खाली हैं तो इसके रेवेन्यू में तो इसका रेवेन्यू तो कम हो जाएगा ना। तो आपने देखा होगा एयरलाइंस क्या करती हैं, जब इनका जब कम लोग बुकिंग करते हैं ना एयरलाइन की, तो ये लोग बहुत सारे ऑफर निकालते हैं कि हम कम में दे रहे हैं, फिफ्टी परसेंटेज ऑफ है ट्रैवल पे, ये है वो है, बिकॉज ये सर्विस पे बेस्ड है प्योरली। क्योंकि अगर वो बुकिंग पूरी नहीं होगी तब भी उनको जाना तो है ही, उतना ही उनका पैसा लगना है, उतनी सर्विसिंग में प्रोडक्शन कर रहे हैं। अगर पूरा कंजम्पशन नहीं होगा तो घाटा होगा। ऐसे आप कपिल शर्मा शो को उठा लो, उसे पूरी सीट, उसकी जितनी सीट होती है, अगर वो आ, कपिल शर्मा शो का हटाओ, इस बार हम स्टैंड अप का लेते हैं, जो स्टैंड अप कॉमेडी शोज होते हैं, ठीक है, स्टैंड अप कॉमेडी शोज होते हैं। अब आप ऑनलाइन वाला मत बोलना, वो पेंडेमिक की वजह से हो गया और उसको स्टैंड अप नहीं बोलते जो ऑनलाइन होता है, ठीक है। स्टैंड अप का मतलब होता है सामने स्टेज पे कोई खड़ा होकर परफॉर्मेंस दे रहा है, ठीक है। चलो खैर, स्टैंड अप में क्या होता है कि वहां पे आपकी सीट्स हैं, सपोज करो हंड्रेड सीट हैं, अब वो तो यहाँ पे अपनी सर्विस दे रहा है ना, अपनी सर्विस दे रहा है, कंजम्पशन अगर उसका सौ लोगों का नहीं हो पाया तो उसे लॉस हो गया। अगर यहाँ पे सौ के सौ लोग बैठ जाएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, उसे फायदा होगा, उसका मतलब ठीक ठाक हिसाब किताब निकल जाएगा। तो पेरिशेबिलिटी ये है कि आपका एक ही बार में जो होना है होना है। ऐसा नहीं है कि सपोज करो मैंने अब इन केस अगर मैंने हंड्रेड कार प्रोड्यूस कर दी, एक बार में नहीं बिकी तो अगली बार में बिक जाएगी। भंगुरता का मतलब होता है कि आपका खत्म हो गया, एक ही बार उसका आता है एकदम आ, आपकी सर्विसिंग दी जाती है और उसमें फिर खत्म एक ही बार में। अगर एक बार में जितने लोग उसका यूज़ कर पाएँ तो कर पाएँ, कंज्यूम कर पाएँ तो कर पाएँ, फिर आपका वो दोबारा फिर प्रोड्यूस करी जाएगी। ठीक है, बात समझ पा रहे हैं क्या पेरिशेबिलिटी का मतलब क्या होता है? क्लियर हुआ ना? फटाफट से बोलो हाँ। अब आते हैं फिफ्थ वाले पे। फिफ्थ में है आपका क्लाइंट बेस्ड रिलेशनशिप। इसमें आपका वही आ जाता है जो मैंने आपको पहले बता रखा है। प्रोफेशनल्स होते हैं कई सारे, जैसे हम प्रोफेशनल्स की हेल्प लेते हैं ना, आपके डॉक्टर्स हो गए, ठीक है, या फिर आपके यहाँ पे लॉयर्स हो गए। इन ये क्या है आपके प्रोफेशनल अपना जो इनसे ना क्लाइंट बेस्ड रिलेशनशिप होता है। ये अपनी सर्विस कैसे देते हैं, अपने क्लाइंट को देते हैं। ऐसा तो नहीं है डॉक्टर एक ही बार में बोलेगा अरे भाई चलो जितने लोगों को खांसी है बैठ जाओ, सबको ये दवा ले लेनी है, नहीं बोलता ना। एक एक उसके क्लाइंट होते हैं। लॉयर लॉयर ऐसा तो नहीं बोलेगा कि अरे चलो जितने जितने लोगों के ऊपर यहाँ पे आईपीसी सेक्शन 304 लगाया आ जाओ सामने, है ना, तो ऐसा नहीं होता है। तो अलग अलग जो है लग रहे होते हैं धाराएं या फिर आपका, तो इसमें क्या होता है ना, क्लाइंट बेस्ड होता है आपका। एक क्लाइंट की क्या प्रॉब्लम है, दूसरे क्लाइंट की क्या प्रॉब्लम है, एक को हो सकता है खांसी है, दूसरे को यहाँ पे कोल्ड है, तीसरे को फीवर है, चौथे को कुछ और है, पेट में दर्द हो रहा है, किसी को यहाँ पे टाइफाइड हो गया, किसी को यहाँ पे चिकनगुनिया हो गया। और लॉयर के केस में बात करें, किसी को 304 लग गई है, किसी को 308 लग गई है, किसी को 100 लग गई है। तो इतनी सारी आईपीसी की धाराएं, किसी को किसी केस में प्रॉब्लम है, किसी को कोई केस है, किसी का प्रॉपर्टी रिलेटेड केस है, तो अलग अलग इसको क्या बोला जाता है, क्लाइंट बेस्ड रिलेशनशिप। और ये प्योर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, हमेशा याद रखना। अगर इस कैरेक्टरिस्टिक की बात करी जाए तो क्लाइंट बेस्ड रिलेशनशिप में हमेशा प्योर सर्विसिंग प्रोवाइड की जाती है, क्योंकि ये अपनी जो भी प्रोफेशनल इनकी नॉलेज होती है उसके थ्रू आपकी हेल्प कर रहे होते हैं। अरे बोलो हाँ, बात क्लियर है ये वाली भी। तो देखो यार बहुत ज़्यादा मतलब कॉन्टीन्यूसली I think one hour हो गया लगातार चिल्लाते चिल्लाते, और मेरा जो है थ्रोट की अभी बिल्कुल हालत ख़राब हो चुकी है, because मुझे थोड़ी थ्रोट में प्रॉब्लम रहती है और आपको पता भी होगा मैं ज़्यादा लगातार मुझे बोलने में थोड़ा सा इशू होता है। खैर देखो यार, अब ये लास्ट वाला कंज्यूमर कस्टमर कॉन्टैक्ट, इसमें क्या मतलब होता है इसका कि आपका आप सर्विस की जब भी डिलीवरी होती है ना, तब वहाँ पे कस्टमर कॉन्टैक्ट होना मस्ट है। अब सोचो आप कपिल शर्मा शो आपने कहा, आप इसमें क्या अपने भाई को भेज दोगे? नहीं भेजोगे। अगर आपको लेना है इसका एक्सपीरियंस, अगर इसकी सर्विस आपको लेनी है तो आपको ही जाना पड़ेगा ना। तो याद रखना कभी भी सर्विसेज में हमेशा कस्टमर कॉन्टैक्ट होता ही होता है, ठीक है ना। क्या होता है हमेशा कस्टमर, इवन यहाँ पे आपका कंज्यूमर लिख सकते हो आप, जो कंज्यूमर कॉन्टैक्ट है वो आपका होता है। कोई भी आपको सर्विसेज लेनी है, आपको फ्लाई करना है, आपको आगरा टू दिल्ली जाना है तो आपको फ्लाई करना पड़ेगा ना, आपके लिए कोई और फ्लाई कर देगा क्या? नहीं करेगा। सर्विस आपको अवेल करनी है तो आप उड़ो, है ना। अब ऐसा ही आपके लिए है, आपको एग्जाम देने जाना है, क्या मैं पढ़ के आपका एग्जाम दे आऊंगा? नहीं दे आऊंगा। आपको पढ़ना है तो आप जाओ पढ़ो और एग्जाम दो, पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा, समझ रहे हो बात। तो कस्टमर का कॉन्टैक्ट होता है इस केस में हमेशा। सर्विसेज के केस में क्या होगा, कस्टमर का कॉन्टैक्ट होगा सर्विस प्रोवाइडर से। अच्छा किस किस का होता है ये तो लिख लो, ये होता है आपका सर्विस प्रोवाइडर का, सर्विस प्रोवाइडर का किसके साथ में, कस्टमर के साथ में आपका कॉन्टैक्ट इसमें होता है। क्लियर है? तो ये जो है छह करेक्टरिस्टिक होते हैं किसी भी सर्विस सर्विसेज के। आई होप आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिफाई क्लैरिफिकेशन जो है आ गया होगा एंड मेरी हालत हो गई है ख़राब बोलते बोलते। फिलहाल इस सेशन को यहीं पे एंड करते हैं एंड फिनिश हो जाएगा आपका मार्केटिंग जल्दी ही, डोंट वरी। अच्छे से मेहनत करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास में आपकी जो भी होगी। इकोनॉमिक्स के लिए कुछ एमसीक्यूज क्या करते हैं, ठीक है, करते हैं इसका कुछ एमसीक्यूज करते हैं इसके इंपॉर्टेंट वाले एंड बस फिर एंड करते हैं सेशन को। आप अच्छे से मेहनत करते रहो। देखो मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए, क्यों कर रहा हूँ, मुझे मिल क्या रहा है, मुझे ये बताओ। आप लोग कितने भी आओ नहीं आओ, लाइक करो नहीं करो, जो करना है करो, डजेंट मैटर्स टू मी। मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ? सो दैट आपको बस इससे फ़ायदा मिल जाए। मैं जब इतने से के लिए आपको पढ़ा सकता हूँ कि आपका फ़ायदा हो जाएगा, एट द लास्ट मोमेंट भी लगा हुआ हूँ आपके साथ, तो आपसे पढ़ा नहीं जाता। ये थोड़ा सोच के शर्म किया करो अगर आप नहीं पढ़ रहे हो तो। वैसे मुझे पता है बहुत सारे होशियार बच्चे हैं, लगातार पढ़ते रहते हो, बट स्टिल मैं चिल्लाता रहूँगा जिससे कि और और ज़्यादा पढ़ो, ठीक है। आई विल पुश यू। तो आपको अपनी, हाँ एक चीज़ और, आपको अपनी जो आपकी बाउंड्रीज़ है ना, कि आपने बाउंड्री सेट कर ली कि यार मुझे तो अब नींद आ रही है, एक चीज़ हमेशा ट्राई करना, जब भी आपका पढ़ने से आप थक जाओ ना, आप सोचो यार थोड़ा सा रेस्ट लेता हूँ, तब दस मिनट एक्स्ट्रा पढ़ना हर बार। आपका मन होगी यार नहीं यार घूमने जाता हूँ, एक तो एक काम करता हूँ पंद्रह मिनट बाद घूमने जाऊँगा। पुश करो अपनी बाउंड्रीज को। जब पुश करोगे ना डेली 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 डेली, बहुत ज़्यादा आपको जो है इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बस यार इस सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.